अरे तुमने किया होगा ना, गो लाइव तो हुआ है, चेक करो अभी। हाँ अब देखो आ रहा है, हो गया ना? Yes people, so good morning to all of you. कल जो पढ़ा था उसको एक बार क्विकली रिवाइज कर देते हैं, उसके बाद आगे पढ़ना चालू करेंगे। गुड मॉर्निंग जो भी जहां पे देख रहा है उसके लिए। तो सबसे पहले जो कल हमने पढ़ा था, हाउस प्रॉपर्टी में इनकम कब आती है? जब दो कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए। पहली चीज हाउस प्रॉपर्टी होना चाहिए और असेसी उसका ओनर होना चाहिए। अब एक बात समझना, हाउस प्रॉपर्टी का मतलब होता है बिल्डिंग और land appertaining to that building, means land attached to that building, that is called your house property. तो अगर कोई भी बिल्डिंग है और उस बिल्डिंग से लैंड अटैच है तो उस बिल्डिंग को हम हाउस प्रॉपर्टी बोलेंगे। अब एक चीज समझना, हाउस प्रॉपर्टी में सर अगर कमर्शियल प्रॉपर्टी है तो भी इनकम इसी हेड में आएगी, answer is yes. Residential property है तो भी इसी हेड में आएगी। लग, लेकिन अगर मान लो आपने कोई वैकेंट लैंड था, खाली एक प्लॉट पड़ा था, उसको भाड़े पे दिया तो इनकम इस हेड में नहीं आएगी, वो या तो पीजीबीपी में जाएगी या आईएफओएस में जाएगी। फिर हमने बोला था कि अगर कोई बिल्डर है जिसके लिए बिल्डिंग स्टॉक इन ट्रेड है, अगर बिल्डर ने बिल्डिंग को बेचा, वो बेचने से जो इनकम आई वो तो जाएगी पीजीबीपी में, बट अगर बिल्डिंग ऐसे ही पड़ी थी उसको भाड़े पे दे दिया तो भाड़े पे देने से जो इनकम आएगी वो जाएगी हाउस प्रॉपर्टी हेड में। असेसी उसका ओनर होना चाहिए। ओनर का मतलब आप एक बात समझिए, आप किसी बिल्डिंग के ओनर हो और आपने भाड़े पे दिया, आपको भाड़ा मिल रहा है तो हाउस प्रॉपर्टी में जाएगा। लेकिन अगर मान लो आगे वाले बंदे ने वापस आगे सबलेट कर दिया तो उसको जो भाड़ा मिलेगा वो अदर सोर्सेज में जाएगा या बिजनेस में जाएगा, लेकिन आपको जो भाड़ा मिलेगा वो कहां पे जाएगा, हाउस प्रॉपर्टी में जाएगा। अब एक बात समझना, हाउस प्रॉपर्टी कितने टाइप की होती है? दो टाइप की। One is the let out property and one is the self occupied property. Let out property का मतलब होता है कि अगर जिस प्रॉपर्टी को आपने किसी को भाड़े पे चढ़ा रखा है, भाड़े पे दे रखा है, that is called let out property. And let out property से ऑब्वियसली आपको इनकम मिलेगी, वो ऑलवेज टैक्सेबल होती है। एक होती है self occupied property. Self occupied property ऐसी प्रॉपर्टी जो आपने खुद ने ऑक्यूपाई कर रखी है, आप खुद ही उसमें पड़े हो, that is called self occupied property. But self occupied property अगर आप बिजनेस पर्पस के लिए यूज करते हो तो उसको आपको इग्नोर करने का, क्या करने का, इग्नोर। इग्नोर का मतलब तेल लेने गया, तेल लेने गया मतलब गोज टू बाय ऑयल। तो अगर self occupied property business profession के लिए है तो वो कहीं ना कहीं कमा के दे रही है बिजनेस एंड प्रोफेशन में इनकम, इसके लिए आपको इग्नोर करने का। लेकिन अगर आप रेसिडेंस पर्पस के लिए यूज करते हो तो दो एसओपी एग्जेम्प्ट है, मतलब दो एसओपी है वो आप रखिए, कोई दिक्कत नहीं, यूज करिए, कोई उस पर इनकम इनकम पे टैक्स नहीं भरना, इनकम होती ही नहीं है। लेकिन अगर आप दो से ज्यादा एसओपी रखते हो, दो से ज्यादा घर में आप रहते हो, जैसे लोग पांच पांच घर में रहते हैं, तो ये गलत है ना। तो इसमें क्या होगा, दो एसओपी है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, बाकी वाली एसओपी को डीएलओपी मानेंगे। क्या मानेंगे? डीएलओपी। फुल फॉर्म क्या हुआ? Deem to be let out property, मतलब जिसको deem to be let out property, property को लेट आउट किया नहीं है बट लेट आउट मान लेंगे। अब एक बात बताओ, मैं बोल रहा हूं दो एसओपी एग्जेम्प्ट है, इसका मतलब सिर्फ घर में दो रूम एग्जेम्प्ट है या पूरा घर एग्जेम्प्ट है? जैसे मान लो मुकेश अंबानी का एक घर है जो बीस माले का है, एंटीला करके, ठीक है, एंटीलिया या जो भी, अपन गरीब लोगों को नाम ही नहीं बोलना आता करके, ठीक है, एंटीलिया। तो जो मुकेश अंबानी का घर है वो पूरा घर एसओपी माना जाएगा या उसमें से सिर्फ दो रूम ही एसओपी माने जाएंगे? पूरा घर। अब जैसे मुकेश अंबानी के पास एक एंटीलिया है, एक और घर उसने ले लिया मान लो करके, ठीक है, पुणे में यहां पे, तो दो घर पे वो एसओपी का बेनिफिट ले सकता है। वो एंटीलिया इतना बड़ा घर है बट वो एक ही घर है, वो एक ही हाउस प्रॉपर्टी माना जाएगा। ऐसा नहीं कि हर फ्लोर को अलग मान लेंगे। अगर घर एक है, भले वो बंगलो हो, भले वो हवेली हो करके, ठीक है, वो घर एक है, तो आपके दो प्रॉपर्टी तक आप एसओपी का बेनिफिट ले सकते हो। अब एक बात समझना, हाउस प्रॉपर्टी का इनकम निकालना कैसे है। तो कल हमने बात की थी तनुश्री की, और तनुश्री अपनी दादी जी के पास गई थी। किसके पास गई थी? दादी जी। और दादी जी को जाके क्या बोला था कि दादी दादी हाउस प्रॉपर्टी की इनकम कैसे निकालते हैं? तो दादी ने बोला था बेटा बड़ा सिंपल है, जो रेंट आता है वो हाउस प्रॉपर्टी की इनकम। लेकिन तनुश्री ने फिर दो क्वेश्चन दादी से पूछे थे। पहला क्वेश्चन पूछा था कि दादी एक बात बताओ, डीएलओपी में तो रेंट आता ही नहीं है, क्योंकि डीएलओपी तो एसओपी ही तो होता है, उसमें तो रेंट आता ही नहीं, तो उसमें हाउस प्रॉपर्टी की इनकम कैसे निकालेंगे? या फिर दादी एक बात बताओ, हमने अगर चिटिंग किया तो पचास हजार रुपया रेंट है, उसमें से चार हजार हम चेक में लेंगे और बाकी वाला फोर्टी सिक्स थाउजेंड कैश में लेंगे तो क्या होगा? तो उसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, हमारे लॉ मेकर्स ने क्या किया, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम निकालने के लिए एक सिस्टम बनाया है और वो सिस्टम आपको फॉलो करना पड़ेगा। अगर वो सिस्टम आप फॉलो करोगे आपकी हाउस प्रॉपर्टी की इनकम आ जाएगी। हम एक काम करते हैं, पहले वो सिस्टम को लिख लेते हैं, फिर मैं एक एक चीज एक्सप्लेन करूंगा करके, ठीक है। तो चलिए आप लोग लिखिए computation of income from house property. सबसे ऊपर लिखेंगे एक स्टेटमेंट लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे नेम ऑफ असेसी, भाई किस असेसी की हाउस प्रॉपर्टी की आप इनकम निकाल रहे हो। Name of assessee previous year 23-24, assessment year 24-25। So name of assessee previous year 23-24, assessment year 24-25, और लिखिए computation of Income from house property, computation of income from house property. और हाउस प्रॉपर्टी में जहां आपने लिखा computation of income from house property, उसमें चार कॉलम बनाइए। सबसे पहला पर्टिकुलर, दूसरा अगर एसओपी है, दो घर एसओपी हो सकते हैं तो क्या होगा, एलओपी है तो क्या होगा, और डीएलओपी है तो क्या होगा। पर्टिकुलर एसओपी, जो दो घर एसओपी का बेनिफिट आप ले सकते हो, उसकी क्या कोई इनकम आएगी या नहीं आएगी, एलओपी है तो क्या होगा, और डीएलओपी है तो क्या होगा। सबसे पहला, सबसे पहले एसओपी है तो क्या होगा, एलओपी है तो क्या होगा, डीएलओपी है तो क्या होगा। सबसे पहले एक एक चीज लिखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं म्युनिसिपल वैल्यू, म्युनिसिपल वैल्यू, और इस म्युनिसिपल वैल्यू को हम कंपेयर करते हैं फेयर रेंट से। अब आप बोलोगे ये म्युनिसिपल वैल्यू क्या होता है, फेयर रेंट क्या होता है, ये अपन सीखेंगे। आपको इन दोनों में से विच एवर इज हायर लेना है, which ever is higher, municipal value, दूसरा लिखिए fair rent, which ever is higher, और विच एवर इज हायर आया उसको स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करना है, विच एवर इज लोअर लेना है, और विच एवर इज लोअर आया उसको हम बोलेंगे एक्सपेक्टेड रेंट, एक्सपेक्टेड रेंट। और एक्सपेक्टेड रेंट को कंपेयर किया जाएगा एक्चुअल रेंट से, और इन दोनों में से हायर लेना है, एक्सपेक्टेड रेंट और एक्चुअल रेंट में से हायर लेना है, और जो हायर आएगा इसको बोला जाएगा gross annual value, gross annual value. और ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से लेस करेंगे म्युनिसिपल टैक्सेस पेड, जो भी आएगा इसको बोला जाएगा नेट एनुअल वैल्यू।
और नेट एनुअल वैल्यू में से लेस होता है डिडक्शन अंडर सेक्शन 24। जिन्होंने कॉलेज वॉलेज करके आए डायरेक्ट एंट्री वाले उनको पता रहेगा ना। Deduction under section 24, deduction under section 24, एक सेकेंड, डिडक्शन अंडर सेक्शन 24। दीपक तू है क्या उसमें, क्या बोलते हैं उसमें, वो तूने लिया है क्या वो, मतलब वहाँ पे क्या बोलते हैं उसका, एनीडेस्क तूने लिया है क्या? ठीक है, कौन है पसंद है? हाँ भाई, तो मैंने बोला डिडक्शन अंडर सेक्शन 24, और डिडक्शन अंडर सेक्शन 24 है उसमें दो चीजें होती है, पहला एंड दूसरा। पहला लिखिए सेक्शन 24 ए में होता है 30% ऑफ एनएवी और दूसरा इंटरेस्ट ऑन लोन। और ये सब चीजें लेस, ये दोनों चीजें लेस करने के बाद आपको जो मिलेगा it is income from house property. ये तुम्हारा होगा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। चलिए अब आपको इसको कॉपी करना है एक बार, फिर मैं एक्सप्लेन करूँगा हर चीज। जो एसओपी रहता है सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी, अरे क्लास चल रही है ना ऑनलाइन वाले बच्चों, मुझे एक बात बताओ, क्लास सही से चल रही है ना? यस पीपल, देखिए, हाँ 24A और उसके बाद 24B, एक सेकेंड, हाँ, यहाँ पे एक मैं थोड़ा मेरा ध्यान उधर चला गया, वो क्लास वो बच्चों का मैसेज आया इसलिए। एक है 24A और एक है 24B। 24A 30% ऑफ एनएवी एंड 24B इंटरेस्ट ऑन लोन। 24A एंड 24B। चलिए अब एक बात समझिए, आप लोग इसको कॉपी करिए, एक बार कॉपी करिए। एसओपी में हर चीज डैश पे डैश आती है, हर चीज डैश पे डैश, सिर्फ इंटरेस्ट ऑन लोन आएगा। एलओपी में हर चीज आएगी, डीएलओपी में भाई हर चीज आएगी। यहां एक, चलो इसको एक बार कॉपी करो, कुछ भी समझना समझाया या समझना नहीं है अभी, सिर्फ कॉपी करना है आपको। हाँ इसको कॉपी करो, ऑनलाइन वाले बच्चों कॉपी करो, फिर अपन समझेंगे मैंने क्या लिखा है। अगर मान लो राइटिंग समझ में ना आए, क्योंकि मैं पहले डॉक्टर हुआ करता था पुराने जमान जन्म में, झोला छाप डॉक्टर, ऐसे ही होता है झोला छाप डॉक्टर, जो, जो डिग्री विग्री नहीं होती वैसे doctor. Name of assessee, previous year assessment year, computation of income from house property, पहले म्युनिसिपल वैल्यू, दूसरा फेयर रेंट, तीसरा विच एवर इज हायर, चौथा स्टैंडर्ड रेंट, पांचवा एक्सपेक्टेड रेंट, छठा actual rent, gross annual value जिसको जीएवी बोलेंगे, गाव में से म्युनिसिपल टैक्स पे कर दिया तो बचा नाव, नेट एनुअल वैल्यू। इसमें से दो चीजें लेस होती है, एक तो थर्टी परसेंट ऑफ एनएवी और दूसरा इंटरेस्ट ऑन लोन, दूसरा इंटरेस्ट ऑन लोन। चलिए हो गया हो तो बोलो डन। कितने लोग still copying, raise your hand. जल्दी करो जिया बेटा, जल्दी करो जिया, जल्दी करो, रुकना बताता हूं, बताता हूं। चलो कितने लोगों ने जिन्होंने कॉपी कर दिया यहां पे भी वो स्टार स्टार किया है, बताओ मुझे कितने लोगों ने यहां पे भी स्टार स्टार किया है एक्चुअल रेंट में, डीएलओपी में। चेंज करो तो चेंज करो, वहां पे डैश लगाना है, क्या लगाना है, डैश। एक्चुअल रेंट आएगा ही नहीं ना डीएलओपी में, तो deem to be let out property तो एसओपी ही तो होता है, उसमें एक्चुअल रेंट आएगा ही नहीं ना। हाँ वंश बोल रहा है ये सब याद कैसे रहेगा, तुम तुम्हारी पूरी कोशिश कर दो याद ना करने की, मैं मेरी पूरी कोशिश करवाता हूं याद करने की, ठीक है। देखते हैं याद रहता है कि नहीं, देखते हैं याद रहता है कि नहीं, ठीक है। चलो हो गया जिया, तुम्हारा भी हो गया बेटा, वेरी गुड। जिया बोलेगी मैंने कहां नाम बता के गलती कर दी। हाँ तो चलो अब सब लोग इधर देखो, कल हमने एक चीज पढ़ी थी कि होता क्या है। कल हम बात कर रहे थे तनुश्री की, कि तनुश्री का एक घर है और ये घर तनुश्री ने किसी को भाड़े पे दे दिया।
अब किसी को भाड़े पे दे दिया और इसका जो रेंट है वो मान लो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज पर मंथ है। तनुश्री क्या करती है, इसमें से कुछ पार्ट है वो चेक में लेती है और बाकी सब कैश में ले लेती है। मान लो इसने चार हजार रुपया पर मंथ है वो चेक से लेती है और बाकी वाला फोर्टी सिक्स थाउजेंड है वो किसमें ले लेती है, कैश में। किसमें लेती है, कैश। बाकी वाला फोर्टी सिक्स थाउजेंड है वो कैश में ले लेती है। अब ये तो ब्लैक का पैसा। अब बेचारी गवर्नमेंट करे तो करे क्या, बोले तो बोले क्या। तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि ये लोग चीटिंग कर सकते हैं, तो हाउस प्रॉपर्टी की इनकम निकालने के लिए एक सिस्टम बना के दे दिया कि आपको हाउस प्रॉपर्टी की इनकम ऐसे निकालनी है। तो बोला कैसे निकालनी है, ऐसे कैसे समझते हैं। लॉ मेकर्स बोलते हैं कि हाउस प्रॉपर्टी की इनकम निकालने के लिए एक काम करो, सबसे पहले उस हाउस प्रॉपर्टी का म्युनिसिपल वैल्यू ले लो। अब आप बोलोगे म्युनिसिपल वैल्यू क्या होता है? जो हाउस प्रॉपर्टी है उसका म्युनिसिपल वैल्यू ले लो, बट ये म्युनिसिपल वैल्यू होता क्या है? म्युनिसिपल वैल्यू क्या होता है कि हर एक प्रॉपर्टी का म्युनिसिपैलिटी रिकॉर्ड के हिसाब से एक वैल्यू होता है कि ये प्रॉपर्टी एक साल में इतना पैसा जनरेट करके दे सकती है, that is called municipal value. जैसे पुणे में जितनी भी प्रॉपर्टी है, हर प्रॉपर्टी का एक म्युनिसिपल वैल्यू होता है कि ये प्रॉपर्टी एक साल में इतनी इनकम कमा के दे सकती है, that is called municipal value. तो लॉ मेकर्स बोलते हैं एक काम करो, सबसे पहले आप उस प्रॉपर्टी का म्युनिसिपल वैल्यू ले लीजिए। म्युनिसिपल वैल्यू आप बोलोगे कहां से मिलेगा? म्युनिसिपैलिटी से मिलेगा। जैसे अपने यहां पे पुणे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, मुंबई में बीएमसी है, और हर साल आपको पता रहेगा तो प्रॉपर्टी टैक्स का एक बिल आता है। मुंबई में पीले कलर का एक बिल आता है, यहां पुणे में कौन से कलर का आता है मुझे पता नहीं, बट मुंबई में एक पीले कलर का एक बिल आता है जिसको बोलते हैं प्रॉपर्टी टैक्स करके। तो वो प्रॉपर्टी टैक्स की जो पावती आती है, जो बिल आता है, उसके ऊपर लिखा होता है कि इसका म्युनिसिपल वैल्यू कितना है, क्योंकि उस वैल्यू के बेसिस पे ही वो लोग क्या करते हैं, हर साल उस पर कुछ ना कुछ टैक्स कलेक्ट करते हैं। So that is called municipal value. तो आप एक काम करो, सबसे पहले प्रॉपर्टी का म्युनिसिपल वैल्यू ले लो। तो जैसे मान लो ये जो प्रॉपर्टी है ये तनुश्री की प्रॉपर्टी थी। तनुश्री क्या कर रही थी, पचास हजार रेंट लेती थी, बट चार हजार चेक से लेती थी और बाकी वाला काला पैसा था ये तो ब्लैक से लेती थी। अब हमको प्रॉपर्टी का पता चला तो हमको इनकम निकालनी है। लॉ मेकर्स बोलते हैं पहले म्युनिसिपल वैल्यू ले लो। अब पता चला कि इस प्रॉपर्टी का जो म्युनिसिपल वैल्यू है ना वो मान लो फोर लाख रुपीस है।
लॉ मेकर्स बोलते हैं सबसे पहले म्युनिसिपल वैल्यू लो। म्युनिसिपल वैल्यू का मतलब होता है value of that property as per the record of the municipality. Municipality का जो रिकॉर्ड है उसके हिसाब से उस प्रॉपर्टी की वैल्यू कितनी है, वो प्रॉपर्टी कितना कमा के एक साल में दे सकती है, that is called municipal value. अब एक काम करो, ये जो म्युनिसिपल वैल्यू आया ना, इसको आप फेयर रेंट से कंपेयर करो। अब आप बोलोगे ये फेयर रेंट क्या होता है? फेयर रेंट का मतलब होता है कि भाई जिस एरिया में आपकी प्रॉपर्टी है उस एरिया में जो आजू बाजू की प्रॉपर्टी है, similar property in the same locality, उसका क्या रेंट चल रहा है, that is called fair rent. अपन बोलते हैं ना फेयर, मेरे साथ फेयर नहीं हुआ, मतलब फेयर नहीं हुआ मतलब सही नहीं हुआ वाली बात होती है। तो फेयर रेंट कि भाई आजू बाजू में क्या प्रॉपर्टी का रेंट चल रहा है वो ले लो। आजू बाजू की प्रॉपर्टी का सेम लोकेलिटी में क्या रेंट चल रहा है, that is called fair rent. जैसे मान लो मेरी प्रॉपर्टी मुंबई में एक अंधेरी एरिया में लोकेटेड है, तो मैं देखूंगा मेरी प्रॉपर्टी टू बी एच के है, तो आजू बाजू में टू बी एच के का क्या रेंट चल रहा है, that is called fair rent. अब आप बोलोगे सर हमको एग्जाम में क्या ढूंढने जाना पड़ेगा सेंटर से बाहर जाके करके, ठीक है, कि भाई सेंटर के बाजू में प्रॉपर्टी का क्या रेंट, नहीं, आपको एग्जाम में दे रखा होगा कि ये प्रॉपर्टी का फेयर रेंट जो है वो ये है। तो सबसे पहले आप म्युनिसिपल वैल्यू लो, म्युनिसिपल वैल्यू के बाद आप फेयर रेंट ले लो, आजू बाजू की प्रॉपर्टी का रेंट। तो फेयर रेंट पता चला कि आजू बाजू में प्रॉपर्टी का रेंट है वो पूरे साल का मिला के पांच लाख पचास हजार चल रहा है। तो अब आप एक काम करो, इन दोनों में से विच एवर इज हायर ले लो, क्योंकि गवर्नमेंट के हिसाब से जो प्रॉपर्टी की वैल्यू होनी चाहिए दैट इज वैल्यू एंड आजू बाजू का रेंट क्या चल रहा है वो, दोनों में से आप एक काम करो विच एवर इज हायर ले लो। हायर का मतलब वैल्यू वाइज हायर, हाँ ऐसा नहीं कि ऊपर लिखा था हायर वाला इधर ले लो ना बाबा, यहां पे फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड आपको लेना है। अब आप एक काम करो, ये जो हायर आया ना, इस हायर को आप स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करो। अब आप बोलोगे ये स्टैंडर्ड रेंट क्या होता है? स्टैंडर्ड रेंट होता है कि लाइक बहुत सारे स्टेट में एक रेंट कंट्रोल एक्ट बना हुआ है। क्या बोला मैंने? रेंट कंट्रोल, नाम से पता चलता है क्या बोला, रेंट कंट्रोल, मतलब रेंट को कंट्रोल करने वाला एक एक्ट बना हुआ है बहुत सारे स्टेट में। और उन स्टेट में क्या रेंट को कंट्रोल करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट ने कुछ कंडीशन लगा रखी है कि कोई भी इससे ज्यादा भाड़ा नहीं लेगा।
कोई भी इससे ज्यादा भाड़ा नहीं लेगा। तो स्टैंडर्ड रेंट क्या हुआ? Rent as per rent control act, rent as per rent control act. मान लो जैसे महाराष्ट्र में रेंट कंट्रोल एक्ट नहीं दिखता, बट मान लो किसी स्टेट में रेंट कंट्रोल एक्ट है और उसमें लिखा हुआ है कि भाई टू बी एच के का भाड़ा पूरे साल का मिला के आप आठ लाख से ज्यादा नहीं लोगे, तो वो हो गया रेंट कंट्रोल एक्ट के हिसाब से भाड़ा, that is called your standard rent. तो मान लो इस एरिया में पता चला कि रेंट कंट्रोल एक्ट लग रहा है और वहां पे स्टैंडर्ड रेंट है वो सेवन लाख रुपीस है। आप लॉजिकली सोचिए ना, आप लीगली इससे ज्यादा रेंट तो नहीं ले सकते भाई, लीगली आप इससे ज्यादा रेंट तो नहीं ले सकते क्योंकि रेंट कंट्रोल लगाता है, इससे ज्यादा रेंट नहीं ले सकते। तो इन दोनों में से फिर आपको क्या करना है, विच एवर इज लोअर, और लोअर वाला रहेगा ना, इसको बोला जाएगा एक्सपेक्टेड रेंट। क्या बोला जाएगा? Expected rent. एक्सपेक्टेड किसको बोलते हैं? कि इतना तो होना चाहिए। एक्सपेक्टेड मतलब इतना तो होना चाहिए। जैसे तुम बोलते हो ना किसी से, तेरे से यार ये तो एक्सपेक्टेशन था, तेरे से ये एक्सपेक्टेशन था कि तू इतना जल्दी धोखा नहीं देगा करके, ठीक है, बट एक्सपेक्टेशन ही तो एक्सपेक्टेशन मतलब कि भाई इतना तो होना चाहिए प्रॉपर्टी का रेंट। कैसे पता चला ये एक्सपेक्टेड रेंट तक कैसे पहुंचे? सबसे पहले हमने देखा कि म्युनिसिपल रिकॉर्ड में क्या वैल्यू है उस प्रॉपर्टी की, that is value of property as per municipal record, कि भैया ये प्रॉपर्टी कितना कमा के दे सकती है, म्युनिसिपल रिकॉर्ड में कितना लिखा है वो ले लो। उसके बाद में आजू बाजू की प्रॉपर्टी का रेंट कितना चल रहा है, that is called fair rent, उससे कंपेयर कर लो, दोनों को हायर ले लो। फिर स्टैंडर्ड रेंट, कि भाई लीगली आप इससे ज्यादा रेंट तो नहीं ले सकते, जो स्टैंडर्ड रेंट है वो ले लो, और स्टैंडर्ड रेंट और जो हायर आया था उसमें से लोअर ले लो, it is called your expected rent. क्या बोला जाएगा? एक्सपेक्टेड रेंट। क्या यार प्रॉपर्टी से इतना रेंट तो होना ही चाहिए भाई, प्रॉपर्टी से इतना रेंट का इनकम तो होना चाहिए। अब आप एक काम करो कि जो तुम्हारा एक्सपेक्टेड रेंट आएगा ना, इसको आप कंपेयर करो एक्चुअल रेंट से, कि एक्चुअल में आप कितना रेंट ले रहे हो। तो एक्चुअल में कितना रेंट ले रहे हो, अब पता चला कि ये देखो तनु ने घर भाड़े पे पचास हजार में दिया था, बट व्हाइट में ये लोग कितना बता रहे थे, सिर्फ चार हजार, बाकी का पैसा तो ब्लैक का है। तो तनु ने अगर पर मंथ का चार हजार ही रेंट बताया तो मुझे बताइए चार हजार पर मंथ तो बारह महीने का कितना हुआ, फोर्टी। तो तनु बोलती है मेरा एक्चुअल रेंट फोर्टी एट थाउजेंड है, लॉ मेकर्स बोलते हैं हम इन दोनों में से हायर लेंगे।
हम इन दोनों में से हायर लेंगे और उसको बनाएंगे गाव। क्या बनाएंगे? गाव। गाव का मतलब क्या होता है? ग्रॉस एनुअल वैल्यू। क्या वो प्रॉपर्टी का जो इनकम है वो हम फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड है, इस पे हम टैक्स लेंगे तो जो लोग चीटिंग करते हैं उनकी चीटिंग खत्म हो जाएगी। क्योंकि लोग चीटिंग करके ऐसा कर सकते हैं ना, बहुत कम रेंट चेक में लेंगे, बाकी वाला कैश में ले लेंगे। गवर्नमेंट बोलती है रुको, ऐसा कैसे? गवर्नमेंट बोलती है हम क्या करेंगे, पहले म्युनिसिपल वैल्यू लेंगे, फिर फेयर रेंट लेंगे, विच एवर इज हायर लेंगे और हायर को स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करके लोअर लेंगे, ये एक्सपेक्टेड रेंट है। अब आप एक्चुअल रेंट कितना ले रहे हो, हम तो इन दोनों में से हायर है ना, उसको ग्रॉस एनुअल वैल्यू बनाएंगे, इसको हम गांव बनाएंगे, ग्रॉस एनुअल वैल्यू है वो विच एवर इज हायर वाले को बनाएंगे। अब मान लो तनुश्री तो बहुत ही ईमानदार महिला है करके, तनुश्री बहुत ईमानदार है, वो बोलती है नहीं मैं तो कैश, कैश में वगैरह बिल्कुल नहीं लेती, मैं तो सब पैसा चेक में ही लेती हूं, मैं तो सब पैसा चेक में लेती हूं। और तनुश्री बोलती है कि मेरी प्रॉपर्टी का रेंट पचास हजार पर मंथ है, तो फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ हुआ तो बारह महीने का कितना हुआ? छह लाख। तो तनुश्री बोलती है कि मेरा सर एक्चुअल रेंट है, मैं तो बहुत ईमानदार हूं और मेरा जो एक्चुअल रेंट है वो तो सिक्स लाख है। तो गवर्नमेंट बोलती है कोई बात नहीं, तो हम सिक्स लाख पे टैक्स लेंगे ना। कि अगर मान लो आपका एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड से कम है तो, तो हम एक्सपेक्टेड पे टैक्स लेंगे, और अगर एक्चुअल ज्यादा है आपका, आप तो एकदम ईमानदार हो करके, ठीक है, तो ईमानदार हो और एक्चुअल रेंट ज्यादा है एक्सपेक्टेड से, तो फिर हम किस पे टैक्स लेंगे? एक्चुअल रेंट पे टैक्स लेंगे। You got my point और नॉट? तो देखो बड़ा सिंपल है। पहला क्या है, म्युनिसिपल वैल्यू को कंपेयर किससे करोगे? Fair rent, whichever is higher, उसमें से स्टैंडर्ड रेंट को कंपेयर करोगे विच एवर इज लोअर। क्योंकि स्टैंडर्ड से लोअर क्यों ले रहे हैं? क्योंकि ये जो हायर आएगा भाई इससे ज्यादा तो लीगली आप ले नहीं सकते ना, तो विच एवर इज लोअर, और जो लोअर आएगा ये आपका बनेगा एक्सपेक्टेड रेंट। क्या भाई इतनी तो एक्सपेक्टेशन है इस प्रॉपर्टी से कि इतना तो ये प्रॉपर्टी कमा के देती होगी। अब तुमने कितना चीटिंग करके बताया है हमको नहीं पता, जो भी आपने एक्सपेक्टेड और एक्चुअल में विच एवर इज हायर रहेगा उसको क्या बनाएंगे? गाव। क्या बनाएंगे? गाव। क्या बनाएंगे? गाव। You got my point और नॉट हियर? अब देखो जो गाव आएगा ग्रॉस एनुअल वैल्यू, इसमें से एक चीज आपको लेस करने को मिलेगी, that is municipal taxes paid. जो म्युनिसिपल टैक्सेस आप पे करोगे वो लेस कर दीजिए, आपके पास बचेगा नाव, that is net annual value. अब आप बोलोगे ये म्युनिसिपल टैक्सेस है, क्या हमको यहां लेस करने को मिलेंगे? आंसर इज यस। लेकिन एक चीज समझना, म्युनिसिपल टैक्स होता क्या है? म्युनिसिपल टैक्स क्या होता है कि हर साल आपकी जो म्युनिसिपैलिटी है, ग्राम पंचायत है, नगर पालिका है, नगर निगम है, ये हर साल आपसे कोई ना कोई टैक्स लेती है प्रॉपर्टी पे, उसको बोला जाता है म्युनिसिपल टैक्स। हम आपको वो लेस करने के लिए देंगे। इसको बहुत बार प्रॉपर्टी टैक्स भी बोला जाता है, बहुत बार इसको हाउस टैक्स भी बोला जाता है, बहुत बार इसको म्युनिसिपल टैक्स भी बोला जाता है। तो ये आपको यहां लेस करने को मिलेगा, लेकिन बाबू ये लेस करने को आपको तभी मिलेगा जब ये ओनर ने पे किया है। अगर ये टेनेंट ने पे किया तो ये अलाउ नहीं होगा। अगर ये वाला म्युनिसिपल टैक्स है, ये अगर टेनेंट ने पे किया तो फिर ओनर ये कैलकुलेट करते टाइम अलाउ नहीं होगा, सिर्फ ओनर ने पे किया तो ही अलाउ होगा। चलिए हम म्युनिसिपल टैक्सेस पे बात थोड़ी देर के बाद करेंगे। एक बार आप इस स्टेटमेंट को ध्यान से देखिए। अगर आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है ना, सेल्फ ऑक्यूपाइड, तो मैंने क्या बताया था कल, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी एग्जेम्प्ट होती है, मतलब उसकी कोई भी इनकम नहीं आएगी। इसमें हर जगह डैश पे डैश है, सिर्फ एक जगह मैंने लेस किया है, that is interest on loan. एक बात बताओ, एसओपी में आपको इंटरेस्ट ऑन लोन लेस करने को मिलेगा तो एसओपी की इनकम नेगेटिव आएगी या पॉजिटिव आएगी? नेगेटिव। और मैं बता दूं, इनकम टैक्स में नेगेटिव इनकम आना ज्यादा बेनिफिशियल है। इनकम टैक्स में नेगेटिव इनकम आना ज्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि इसकी नेगेटिव इनकम आपके दूसरे हेड से सेट ऑफ होगी। जैसे मान लो मेरा सैलरी का इनकम है और हाउस प्रॉपर्टी का यहां पे लॉस आ गया, मजा आ गया, सैलरी की इनकम के सामने हाउस प्रॉपर्टी को दोनों को एकदम सेट ऑफ करेंगे। क्या करेंगे? सेट ऑफ करेंगे। और सेट ऑफ करने के बाद जो सैलरी की इनकम रहेगी उसी पे टैक्स लगेगा। तो जैसा आपने सुना होगा मार्केट में कि हम लोग जब भी घर खरीदते हैं लोन लेके खरीदते हैं, खुद के रहने का भी, क्योंकि क्या होता है कि अगर वो रहने के घर पे आपने लोन लिया है तो उस लोन का इंटरेस्ट यहां अलाउ होता है, और ये इंटरेस्ट कितना अलाउ होगा क्या होगा वो देखेंगे, बट नॉर्मली मार्केट में अगर सुना होगा तो दो लाख तक का इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है। तो ये दो लाख अगर इधर लेस किया तो ये इधर नेगेटिव दो लाख आया, और नेगेटिव दो लाख आया तो आपकी दूसरी पॉजिटिव इनकम से सेट ऑफ होगा, और पॉजिटिव इनकम पे फिर कम टैक्स लगेगा। पॉजिटिव इनकम पे क्या लगेगा? कम टैक्स लगेगा। तो ये अपन सीखेंगे। अब आप देखोगे एलओपी में हर चीज आ सकती है, डीएलओपी में हर चीज आ सकती है, बट डीएलओपी में यहां पे एक्चुअल रेंट नहीं आएगा, क्योंकि डीएलओपी होती तो एसओपी ही है ना। डीएलओपी क्या होती है? होती तो एसओपी है, तो यहां पे तुम्हारा एक्चुअल रेंट नहीं आएगा। चलो इसको आपने बना दिया। अब आप वन बाय वन पॉइंट लिखना चालू करोगे। एक बार रुक जाइए और आप वन बाय वन पॉइंट लिखना चालू करोगे। सबसे पहले लिखिए म्युनिसिपल वैल्यू, पॉइंट नंबर वन लिखिए म्युनिसिपल वैल्यू।
म्युनिसिपल वैल्यू। और लिखिए it means value of property, it means, it means value of property as per municipality record. It means value of property, it means value of property as per municipality record, as per municipality record. दूसरा लिखिए फेयर रेंट, फेयर रेंट। दूसरा लिखिए फेयर रेंट, और फेयर रेंट में लिखिए, दूसरा लिखिए फेयर रेंट, फेयर रेंट में लिखिए it means rent of similar property, it means rent of similar property, it means rent of similar property in same locality, it means rent of similar property in same locality. It is also known as, it is also known as, it is also known as reasonable rent. It is also known as reasonable rent or reasonable letting value. It is also known as reasonable rent or reasonable letting, L E T T I N G, reasonable letting value. It is also known as reasonable rent or reasonable letting value. Next लिखिए थर्ड, स्टैंडर्ड रेंट। थर्ड लिखिए स्टैंडर्ड रेंट, स्टैंडर्ड रेंट। और स्टैंडर्ड रेंट में लिखिए it means, it means rent as per rent control act. It means rent as per rent control act. Act में ए बड़ा लिखेंगे। It means rent as per rent control act, full stop. It is the maximum amount of rent. It is the maximum amount of rent that can be, that can be, that can be legally recovered by owner, that can be legally recovered by owner from tenant, that can be legally recovered by owner from tenant.
उसके बाद चौथा लिखिए एक्चुअल रेंट। एक्चुअल रेंट बेटा अनुष्का तुम है ना लिखो बेटा, मैं तुम्हारा जो डाउट है वो सब क्लियर हो जाएंगे। ये अनुष्का है, तरुण है, ये आपके है ना आपके डाउट धीरे धीरे सब क्लियर हो जाएंगे। हिमांशु वगैरह आप प्लीज थोड़ा लिखने में ध्यान दो, जैसे जैसे टॉपिक आगे बढ़ेगा आपके सब डाउट क्लियर होते जाएंगे, आप प्लीज इधर ध्यान दीजिए। नेक्स्ट लिखिए एक्चुअल रेंट, और एक्चुअल रेंट में डैश करके लिखिए, डैश करके rent received plus rent receivable, rent receivable minus unrealised rent. आपने लिखा rent received plus rent receivable minus unrealised rent. ये क्या होता है थोड़ी देर बाद समझेंगे, क्या ये अनरियलाइज्ड रेंट क्या है, रिसीवेबल क्या है, ये समझेंगे। पांचवा लिखिए municipal taxes, taxes, municipal taxes. पांचवा लिखिए म्युनिसिपल टैक्सेस, और जहां म्युनिसिपल टैक्सेस लिखा उसमें फिर आप एबीसी पॉइंट करके लिखेंगे। उसमें पॉइंट नंबर ए लिखिए, लिखिए it means taxes which are, it means taxes which are recovered by, it means taxes which are recovered by municipality comma local authority, municipality comma local authority comma gram panchayat, gram panchayat, full stop. It is also known as, it is also known as property tax comma house tax, property tax comma house tax comma local tax etcetera etcetera, local tax etcetera etcetera. Point number B लिखिए, it is allowed, it is allowed, it is allowed only if it is paid by owner. It is allowed, it is allowed only if it is paid by owner. It is allowed only if it is paid by owner, full stop. If it is paid by tenant, if it is paid by tenant, then not allowed. If it is paid by tenant, then not allowed. एक बात बताओ, अगर टेनेंट ने म्युनिसिपल पे किया, टैक्स पे किया तो अलाउ नहीं कर रहे, लॉजिक क्या रहेगा?
क्योंकि एक सिंपल सी चीज समझना, सिंपल सी चीज, तुम इधर आओ मेरे पास, इधर आओ। मान लो ये एक प्रॉपर्टी का ओनर है, क्या है? ओनर, और मैं हूँ टेनेंट, ठीक है। तो तुम मालिक हो, मैं टेनेंट हूँ, ठीक है। आपने मुझे घर भाड़े पे दिया, आप महीने का भाड़ा कितना चाहते हो? बीस हजार भाड़ा चाहते हो, बीस हजार चाहते हो, ठीक है। मैं टेनेंट हूँ, मैं आपको बीस हजार भाड़ा दूँगा, तो तुम्हारे लिए एक्चुअल रेंट कितना? बीस हजार होगा। बट इन्होंने मुझे ये बोला कि बीबी सर आप म्युनिसिपल टैक्स आप भर देना। तो मैंने कहा म्युनिसिपल टैक्स मैं भरूँगा तो फिर मैं तुमको रेंट उन्नीस हजार दूँगा। ऐसा ही होगा, लॉजिकल यही होगा। भाई एक बात बताओ, अगर ये ओनर है, मैं टेनेंट हूँ, ये भाड़ा लेता है बीस हजार, तो बीस हजार भाड़ा इसकी इनकम है और इसने म्युनिसिपल टैक्स पे किया, वो लेस होगा। लेकिन ये बोलता है कि नहीं नहीं सर, आप ही म्युनिसिपल टैक्स भर देना। तो मैंने कहा चलो मैं भरूँगा, लेकिन मैं फिर तुमको भाड़ा कम दूँगा, तो मैं भाड़ा इसको उन्नीस हजार दूँगा, तो इसका एक्चुअल रेंट कितना आएगा? उन्नीस हजार आएगा। तो मैं बोलूं ऑलरेडी डिडक्शन इनडायरेक्टली मिल गया है, तो बेटा टेनेंट ने म्युनिसिपल टैक्स पे किया तो वो अलाउ नहीं होगा, ओनर ने पे किया तो अलाउ होगा। You got my point और नॉट? यस। अब एक और चीज समझना, लॉ मेकर्स बोलते हैं कि म्युनिसिपल टैक्सेस तभी अलाउ होगा जब आपने एक्चुअल में पेमेंट किया है, अगर आउटस्टैंडिंग है तो अलाउ नहीं होगा। इसका मतलब यह हुआ, जैसे इधर देखिए, इस साल का जो म्युनिसिपल टैक्स है वो मान लो बीस हजार रुपया था, इस बीस हजार में से आपने एक्चुअली पे किया वो फॉर एन एग्जांपल सिर्फ पाँच हजार किया, और पंद्रह हजार का म्युनिसिपल टैक्सेस है वो आउटस्टैंडिंग है, तो ये आउटस्टैंडिंग वाला इस साल में अलाउ नहीं होगा। In simple word, municipal taxes allowed होगा वो पेड बेसिस पे अलाउ होगा, पेमेंट बेसिस पे अलाउ होगा, अगर आउटस्टैंडिंग है तो वो अलाउ नहीं होगा। लेकिन सर मान लो ये पंद्रह हजार अगले साल जाके पे किया तो अगले साल में अलाउ हो जाएगा, अगले साल जाके पे किया तो अगले साल में अलाउ होगा। मीन्स आप ऐसे ही आप बोलोगे म्युनिसिपल टैक्सेस पे किया तो अलाउ होगा, नहीं किया तो नहीं होगा, जब करोगे तब होगा। क्या बोला मैंने? पे किया तो अलाउ होगा, नहीं किया तो नहीं होगा, जब करोगे तब होगा। तो municipal taxes allowed on the payment basis. क्या बोलना है? पे किया तो अलाउ होगा, नहीं किया तो नहीं होगा, जब करोगे तब होगा। लिखो पॉइंट नंबर सी, लिखो, लिखो point number C, it is allowed on payment basis. लिखो it is allowed on payment basis, लिखो it is allowed on payment basis, payment basis, और डैश करके लिखो, डैश करके लिखो paid allowed, paid allowed, outstanding not allowed, paid allowed, Outstanding not allowed, paid allowed, outstanding not allowed. Done. आपको वो भी लिखना है तो लिख लो थोड़ा ऐसा रेड कलर में, ठीक है, रेड कलर की पेन लेके, वो इंग्लिश में लिखते हैं ना, लिख लो, पे किया तो अलाउ होगा, नहीं किया तो नहीं होगा, जब करोगे तब होगा। अरे लिख लो, सच्ची बोल रहा हूं, काम आएगा, फिर भूल जाओगे। पे किया, ये बोल रहा है रिया नहीं किया, पे, पे किया तो अलाउ होगा, नहीं किया तो नहीं होगा, जब करोगे तब होगा। नितिन, पे किया तो अलाउ होगा, नहीं किया तो नहीं होगा, जब करोगे तब होगा। एक बात समझना, बहुत बार आपको म्युनिसिपल टैक्सेस है ना परसेंटेज फॉर्म में दे रखा होगा। परसेंटेज कैसे पता है कि जैसे आपको दे रखा है म्युनिसिपल टैक्सेस सिक्स परसेंट है, तो आप लॉजिकली सोचिए ये सिक्स परसेंट हम किसका निकालेंगे, म्युनिसिपल वैल्यू का, क्योंकि ये म्युनिसिपल वैल्यू कहां से आती है, म्युनिसिपल रिकॉर्ड से, और म्युनिसिपलिटी ही आपका म्युनिसिपल टैक्स ले रही है। तो कभी अगर ये परसेंटेज फॉर्म में दे रखा है, जैसे दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तो आपको लेना है म्युनिसिपल वैल्यू का। किसका लेना है, म्युनिसिपल वैल्यू का आपको लेना है परसेंटेज। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, डी पॉइंट लिखिए, if it is given in percentage form, अरे लिखना खजूर, if it is given in percentage form, if it is given in percentage form, then if it is given in percentage form, then it should be calculated on municipal value. Then it should be calculated on municipal value. Mukherjee, Isha, इधर देख, तो आपने क्या लिखा, if it is given on percentage form then it is calculated on municipal value. चलिए एक काम करेंगे, कंपाइलर में आइए क्वेश्चन नंबर वन पे, हाउस प्रॉपर्टी टॉपिक तीसरा टॉपिक रहेगा शायद, सैलरी के बाद चौथा टॉपिक रहेगा। हाँ हाँ बाबू, गवर्नमेंट डिसाइड कर रहा है कौन सा?
गवर्नमेंट के थ्रू ही हो रहा है, तो वो अलग अलग क्यों डिसाइड करते हैं?
म्युनिसिपल, हर म्युनिसिपलिटी डिसाइड करती है। जैसे पुणे वाले अलग करेंगे, मुंबई वाले अलग करेंगे, पुणे वाले अलग करेंगे, मुंबई वाले अलग करेंगे, हर जगह अलग अलग होना। और स्टेट रेंट है वो तो पूरे स्टेट में
म्युनिसिपैलिटी के बाद एक ही स्टैंडर्ड के लिए तो।
चलिए पेज नंबर आपकी बुक में 42 है। जिनके पास में बुक नहीं मिली है कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग इधर ध्यान दीजिए। हाँ,
लिया बट कैश में लिया तो
एक्चुअल रेंट कितना बता रहे हो आप? चेक से कितना लिया वो एक्चुअल रेंट, आप बता कितना रहे हो?
नहीं सर, मैक्सिमम जितना अलाउड है।
हाँ आएगा आएगा प्लीज। चलिए चलिए रुक जाइए, आपका डाउट सॉल्व होने वाला है, रुक जाइए। चलिए पेज नंबर अगर आपके पास बुक है तो 42, पेज नंबर अगर आपके पास बुक है तो 42, और जिनके पास बुक नहीं है वो इधर, ठीक है। हाँ देखिए क्वेश्चन नंबर 1 स्टडी मैट का क्वेश्चन है, आईसीआई का, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। Jayashree owns 5 houses in India, all of which are let out. तो जितनी भी प्रॉपर्टी है वो सब क्या है? Let out. Let out का मतलब क्या होता है? भाड़े पे दे रखी है, तो जो इनकम होगी वो टैक्सेबल होगी। आपसे बोला है compute the GAV of the each house from the information given below. ये इंफॉर्मेशन के बेसिस पे आपको जीएवी निकालना है। तो एक बात बताइए, जीएवी निकालने के लिए हम सबसे पहले क्या लेंगे? म्युनिसिपल वैल्यू, दूसरा क्या लेंगे? Fair rent whichever is higher, और जो भी हायर रहेगा उसको कंपेयर किससे करेंगे? Standard rent whichever is lower. Expected rent और actual rent whichever is higher is called GAV. अब देखो जैसे पहला हाउस है, तो पहले हाउस में म्युनिसिपल वैल्यू दे रखा है 80,000, तो म्युनिसिपल वैल्यू अपना 80,000 आ जाएगा। दूसरा फेयर रेंट कितना दे रखा है? 90,000, तो हायर कितना आ जाएगा? 90,000। यहां स्टैंडर्ड रेंट में एनए दे रखा है, एनए का मतलब निल नहीं है, नॉट अवेलेबल। एनए का मतलब ये निल नहीं है, नॉट अवेलेबल। ऐसा नहीं कि एनए लिखा हुआ है तो फिर बोलो एक्सपेक्टेड रेंट भी एनए, नहीं कि लोअर एनए है ना, नहीं, अवेलेबल नहीं है, नॉट अवेलेबल, ठीक है। तो नॉट अवेलेबल तो कोई बात नहीं, एक्सपेक्टेड रेंट आपका 90 हो गया, एक्चुअल रेंट आपका कितना दे रखा है? 72, हायर कितना आ गया? जीएवी, जीएवी 90,000 जीएवी आ गया। तो आप करोगे तो लिखो, हाँ वैसा ही फॉर्मेट में, हाँ अभी बताता हूं, लिखो क्वेश्चन नंबर 1 बताता हूं, जिन जिन लोगों का क्वेश्चन नंबर नहीं है मैं बताता हूं अभी, ठीक है। आपको फॉर्मेट क्या बनाना है, तो आपको लेना है क्वेश्चन नंबर 1, पेज नंबर 42। बंदे का नाम क्या है? मिस जयाश्री, जयाश्री है ना, जयश्री है, जो भी है, ठीक है। प्रीवियस ईयर 23-24, असेसमेंट ईयर 24-25, Computation of computation of gross annual value. और computation of gross annual value में आपको जितने पांच घर है तो पांच कॉलम बना दो, पांच घर है तो पांच कॉलम बना दो, ठीक है। सबसे पहले म्युनिसिपल वैल्यू ऐसा पूरा लिखना है, एमवी लिख के नहीं चलेगा। म्युनिसिपल वैल्यू, दूसरा fair rent whichever is higher, arrow बनाओगे चलेगा, ठीक है, whichever is higher, standard rent whichever is lower is called expected rent, actual rent whichever is higher is GAV। फटाफट करके बताओ सब लोग। अब मैं इसको हटा रहा हूं, कंपाइलर का क्वेश्चन दिखा रहा हूं। चलो फटाफट सब लोग करो, जल्दी जल्दी करो क्वेश्चन का आंसर। हाँ देखो, नहीं तो लोग,
प्रॉपर्टी का वैल्यू
हाँ भाई कॉपी करो फटाफट। कॉपी क्या? हाँ सारे घरों की इंडिविजुअल मतलब नहीं नहीं, अलग अलग आपको पांच कॉलम बनाने हैं, ये सबको मर्ज करके नहीं करना। हाँ अलग अलग आपको करना है, पांच अलग अलग कॉलम बनाने हैं। बनाओ, हो गया, very good, talented. Question number two करो फिर, वन हो गया हो तो टू करो। टैक्स वगैरह क्लोज नहीं निकालना, सिर्फ जीएवी निकालना है इसमें। हाँ इतना कर लो बहुत है। टैक्स का अभी आएगा, ठीक है, अभी इनकम कैलकुलेट करना सीख रहे हैं, अभी तो जीएवी आ रहा है, म्युनिसिपल टैक्सेस भी लेस नहीं हुआ है, पहले वाले में जीएवी। बच्चे बड़े नालायक बच्चे हैं सच्ची।
हाँ अरे भाई इसमें एलओपी, आपको इन कॉलम में सिर्फ ये लिखना है हाउस प्रॉपर्टी वन, दूसरे में टू, तीसरे में थ्री, चौथे में फोर और पांचवें में फाइव, ऐसा लिखना है, ठीक है। ऐसा नहीं लिखना था एसओपी, एलओपी, डीएलओपी, ऐसा नहीं बाबू, सब एलओपी है। क्वेश्चन हाँ बा।
जिनका क्वेश्चन नंबर वन हो गया हो, क्वेश्चन टू पे चलिए और टू में आपको एनएवी कैलकुलेट करना है। ऊपर वाले में जीएवी था, इसमें एनएवी। तो जीएवी में से क्या लेस करोगे तो एनएवी आ जाएगा, म्युनिसिपल टैक्सेस पेड। तो यहां म्युनिसिपल टैक्सेस दे रखा है परसेंटेज फॉर्म में, ten percent, twelve percent, fifteen percent, eight percent and twelve percent, ठीक है। तो आप ऐसा करिए, क्वेश्चन नंबर टू भी करिए। अरे भाई तो ये अलग अलग अमाउंट है ना इसमें, हाँ तो करो वैसा का वैसा, पांच कॉलम इसमें भी बनाओ, सब इसमें भी आपके एलओपी है क्योंकि हर जगह एक्चुअल रेंट दे रखा है। तो जो एक्चुअल रेंट दे रखा है मतलब ये एलओपी है, एक्चुअल रेंट दे रखा है इसका मतलब ये एलओपी है। दूसरे क्वेश्चन में पहले आप जीएवी निकालो और जीएवी में से आप म्युनिसिपल टैक्सेस लेस करो। एक बात बताओ, म्युनिसिपल टैक्सेस जो लेस करोगे वो परसेंटेज फॉर्म में दे रखा है, तो किसका लोगे ये परसेंटेज? म्युनिसिपल वैल्यू का। ऑनलाइन वाले बच्चों, ओ हमारे ऑनलाइन वाले बच्चों, तुमको आपको परसेंटेज फॉर्म लेना है, वो म्युनिसिपल वैल्यू पे लेना है बाबू। अरे बाबू का मतलब तो बाबू ही होता है ना। हम्म, हाँ चलो दूसरा क्वेश्चन करो, हो गया हो पहला तो, पहला हो गया तो दूसरा करो, दूसरा हो गया तो आजू बाजू में बात करो।
हाँ भाई दूसरा करिए। डन पीपल, तो आंसर आए आप लोगों के? पहले का आंसर, हाँ ज-, जो कर रहे करो। पहले का 1,68,000, दूसरे का, तीसरे का 1,03,500,
One lakh eight hundred.
800, 69,000. This is the, the right answer. कितने लोग still doing, raise your hand. जल्दी करो बाबू। अरे तुमको बाबू नहीं बोलना चाहिए क्या? बाबू मतलब छोटे बच्चे, तुम छोटे बच्चे नहीं हो। हाँ, ये बोलता है क्या आप ही तो हो एक लाइफ में जो बाबू बोलते हो, और कोई तो सर बोल ही नहीं रहा है, और कोई तो बोल नहीं रहा है या बोल नहीं रही है करके, ठीक है। कंपाइलर में जहाँ एसएम क्वेश्चन का मतलब होता है स्टडी मैट का क्वेश्चन है ये। एसएमक्यू मतलब ये स्टडी मटेरियल में आईसीआई के स्टडी मटेरियल से क्वेश्चन लिया हुआ है। क्या पाप लगता है ऐसे में किसी को बोलते हैं तो? यस पीपल बोलो डन। हाँ भाई, किसी का कोई डाउट? बोलो डन। मिश्रा जी, आचार्य जी, चावला जी, पटेल जी, महाजन जी, केडिया जी, वर्मा जी, सब लोग जो ऑनलाइन है, सबका सरनेम लेके तो जी बोलना पड़ा है।
मेरे नाम का करेक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या है? इट, पहली चीज, it's not a Bhanwar, okay? N is silent in my name, we call it Bhanwar. Bhanwar is a correct pronunciation, so don't call me Bhanwar. भाई साहब, many people call me Bhanwar only. कोई बोलता है कि आपके नाम में एन क्यों है फिर? सुमिति गोयल जी, तो एक बात बताओ, मेरे नाम में एन क्यों है? अब सुनामी में टी क्यों है? सुनामी की जो स्पेलिंग होती है टी सुनामी, टी क्यों है? ऐसे ही मेरे नाम में एन है। साइको में हाँ, तो एक बार वहां पी क्यों है ना? अच्छा, तो इसलिए मेरा नाम भनवर नहीं है, भंवर है। दैट्स वाई मैंने I shifted to the BB only. क्योंकि क्या होता है ना, मतलब सच्ची भंवर बोराना, दैट भंवर इज नेम। क्योंकि अब ये एन क्यों है? जब आप हिंदी में लिखते हैं ना, हिंदी में, तो जब हम हिंदी में लिखते हैं तो ऊपर एक डॉट लगाते हैं। हिंदी में लिखना ही नहीं आ रहा मेरे को, ऐसा है, ऐसा कुछ है तो रहने दो सर, रहने दो, रहने दो सर। हमको पता है हमारे क्लास में एक अपने हमारे मारवाड़ी लोगों में एक कास्ट होती है महेश्वरी करके, ठीक है। माहेश्वरी में एक सरनेम होता है जिसका नाम है जवर। क्या नाम है? जवर। जवर की स्पेलिंग होती है J N W A R. हमारे बैच में एक बंदा था जिसका नाम था रोहित जवर। मैडम आई अटेंडेंस ले रही है रोहित जानवर, ठीक है। रोहित बोलता है कि मैडम इट्स नॉट जानवर, इट्स जवर। तो भाई साहब, so my name is Bhanwar not Bhanwar, okay. हाँ भाई, चलिए, मेरे नाम का मतलब क्या है? मेरे नाम का मतलब होता है अच्छा इंसान। ये बोलते हैं भंवर का नाम होता है बवंडर, सुनामी, बवंडर। हाँ हाँ तो लाइक भंवर मीन्स गुड पर्सन, अच्छा इंसान। ये बोलते भंवर का मतलब होता है भंवरा। <laughs> मतलब तुम कोई भी बेइज्जती करोगे मेरी, हाँ पाप लगेगा, पाप बुरा। जो जो मेरी, जो जो ऑनलाइन वाले बच्चे भी मेरी बेइज्जती कर रहे हैं ना, पाप लगेगा तुमको, देखना बहुत बुरा पति मिलेगा या बहुत बहुत बुरी पत्नी मिलेगी। चलो इधर देखिए, एक खजूर इधर देख, बोलते बोलते खजूर नहीं बोलने का, इंग्लिश में बोलने का डेट। <laughs> मतलब इनके अकेलेपन की लिमिट देख पा रहे हो आप? <laughs> इंसान के अकेलेपन की आप लिमिट देख पा रहे हो कि इनको डेट भी खजूर में देखनी पड़ती है। <laughs> भाई साहब चलो अब चुप बैठो। हाँ वो बज, आ, मतलब आवाजें निकाला, छींटी बजा रहा है करके, ठीक है नहीं, और वो भी लड़के को देख के। तो हम बात कर रहे थे हाउस प्रॉपर्टी का इनकम कैसे निकालना है। इधर देखो, तो हाउस प्रॉपर्टी की इनकम निकालने के लिए सबसे पहले आपको लेना है म्युनिसिपल वैल्यू। बोलो क्या लेना है, किससे कंपेयर करोगे? Fair rent, whichever is higher. इस, किसके कंपेयर करोगे? Standard rent, whichever is lower. इसको क्या बोलेंगे? एक्सपेक्टेड रेंट। किससे कंपेयर करोगे? Actual rent, whichever is higher. क्या बोलोगे? ग्रॉस एनुअल वैल्यू। और ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से लेस करोगे म्युनिसिपल टैक्सेस पेड, आपको क्या मिलेगा? Net annual value. अब ये नेट एनुअल वैल्यू है ना, इसमें से दो चीजें लेस होती है। एक तो लेस होता है कि जो एनएवी है ना, उसका सीधा तीस परसेंट का स्टैंडर्ड डिडक्शन है। अब ये क्यों मिलता है, क्या मिलता है, अभी थोड़ी देर बाद मैं आपको बताता हूं। और दूसरा लेस होता है इंटरेस्ट ऑन लोन। अगर आपने कोई लोन लिया था तो उस लोन का जो ब्याज है, इंटरेस्ट है, हाउस प्रॉपर्टी के लिए अगर आपने लोन लिया था तो उसका इंटरेस्ट आपको यहां पे लेस करने को मिलता है। So under section 24 B interest on loan है, वो इंटरेस्ट ऑन लोन आपको यहां पे लेस करने को मिलता है। लेकिन पहली चीज यही है कि आपको लोन जो लेना है ना, वो हाउस प्रॉपर्टी के लिए लेना है। हाउस प्रॉपर्टी के लिए लेना है, इसका मतलब या तो हाउस प्रॉपर्टी के कंस्ट्रक्शन के लिए लेना है, या हाउस प्रॉपर्टी के परचेज करने के लिए लेना है, या हाउस प्रॉपर्टी के रिपेयर के लिए लेना है, या हाउस प्रॉपर्टी के रिनोवेशन के लिए लेना है। तो अगर आपने जो लोन है ना, वो लोन हाउस प्रॉपर्टी पर्पस के लिए लिया है तो ही आपको इंटरेस्ट अलाउ होगा, अदरवाइज इंटरेस्ट अलाउ नहीं होगा।
हाउस प्रॉपर्टी के परचेज के लिए, हाउस प्रॉपर्टी के कंस्ट्रक्शन के लिए, हाउस प्रॉपर्टी के रिपेयर के लिए, हाउस प्रॉपर्टी के रिनोवेशन के लिए तो आपको इंटरेस्ट अलाउ होगा। अब एक और चीज समझना, लोन किससे लेना है? क्या लोन ऐसा जरूरी है कि बैंक से ही लेना है या कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से ही लेना है या किसी से भी आप लोन लोगे और हाउस प्रॉपर्टी में यूज किया तो आपको इंटरेस्ट का डिडक्शन मिल जाएगा? राइट आंसर इज आपको लोन किसी से भी ले सकते हो। आप अपने फ्रेंड से ले लीजिए, फैमिली से ले लीजिए, किसी से भी आप लोन लीजिए, इंटरेस्ट का डिडक्शन आपको मिलेगा। ऐसा कोई जरूरत नहीं है कि आपको लोन है वो सिर्फ बैंक से ही लेना है, आप किसी से भी लोगे चलेगा, इंटरेस्ट का डिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन मैंने जैसे ही बोला ना कि लोन किसी से भी लो चलेगा, आपके दिमाग में एक है ना गंदा सा डाउट आया। डाउट क्या आया मैं बताऊं, मैं बताऊं, मैं जानता हूं आपके दिल को। डाउट यह आया कि हम तो ऐसे ही किसी से ले लेंगे और बता देंगे हमने लोन लिया है, इंटरेस्ट दिया है। अरे बाबू, जब तुम इंटरेस्ट का डिडक्शन ले रहे हो, मतलब इंटरेस्ट लेस कर रहे हो, तो इंटरेस्ट का खर्चा ले रहे हो, तो आगे वाले के लिए ये इनकम भी तो होनी चाहिए। भाई अगर मान लो मैंने बोला मैंने मामा से लोन लिया था, तो मेरे मामा से लोन लिया था, मामा को इंटरेस्ट दिया है, तो मामा की इंटरेस्ट की इनकम भी तो होनी चाहिए। तो आप जो सोच रहे हो ना दिमाग में, हम तो लेंगे नहीं, ऐसे ही बता देंगे करके, ठीक है, वो ऐसे ही बता देंगे वाला नहीं होता है। तो भैया सिंपल सी बात है, लोन किसी से भी लो, बैंक से लो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लो, फ्रेंड से लो, फैमिली से लो, किसी से भी, जिसकी मर्जी है उससे लोन लो, आपको इंटरेस्ट यहां अलाउ हो जाएगा, लेस हो जाएगा इंटरेस्ट। लेकिन इंटरेस्ट का डिडक्शन है ना, वो अक्रूअल बेसिस पे मिलता है। अक्रूअल बेसिस पे मिलता है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपने इंटरेस्ट जो है वो अगर इंटरेस्ट इस साल में पे किया तो भी आपको अलाउ हो जाएगा, और अगर वो इंटरेस्ट आपका आउटस्टैंडिंग है तो भी क्या हो जाएगा, अलाउ। मींस आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है वो भी अलाउ हो जाएगा। जैसे म्युनिसिपल टैक्सेस तो लेस तभी होता था जब पेमेंट किया है, पे किया तो अलाउ होगा, नहीं किया तो नहीं होगा। जब इसमें ऐसा नहीं है, इसमें जो इंटरेस्ट है वो आपको लेस हो जाएगा, उसको आपने एक्चुअल में पे नहीं किया तो भी चलेगा। You got my point और नॉट? बोलो यस और नो। हेडिंग दो, इंटरेस्ट ऑन लोन, पॉइंट नंबर कौन सा रहेगा? अपन लिख रहे थे ना म्युनिसिपल वैल्यू, पांचवा पॉइंट था, तो लिखिए पॉइंट नंबर सिक्स। और पॉइंट नंबर सिक्स में भी एबीसीडी करके लिखेंगे। पॉइंट नंबर सिक्स में भी एबीसीडी करके लिखेंगे। लिखिए पॉइंट नंबर सिक्स का ए, हाँ, point number 6, interest on loan. Point number 6 लिखिए, interest on loan, interest on loan. और इंटरेस्ट ऑन लोन में लिखिए इसमें point number A, point number A लिखिए, interest on loan is allowed as deduction. Point number A लिखिए, interest on loan is allowed as deduction. Deduction मतलब कोई भी चीज लेस होने को मिलती है ना, डिडक्शन मतलब लेस करने को मिलता है, that is called deduction. So interest on loan is allowed as deduction if loan is taken for the purpose of house property. If loan is taken for the purpose of house property, interest on loan is allowed as deduction if loan is taken for the purpose of house property. For the purpose of house property, that is, that is जब मैं बोलता हूं तो कैसे लिखना होता है, I dot E dot, हाँ हाँ, that is, that is, that is के बाद लिखो purchase comma construction, that is purchase comma construction comma repair और रिनोवेशन, रिपेयर और रिनोवेशन, रिपेयर और रिनोवेशन। पॉइंट नंबर बी लिखिए, loan may be taken, loan may be taken from bank, loan may be taken from bank comma financial institution, comma financial institution, comma friends, comma family, etcetera etcetera. Loan may be taken from bank, comma financial institution, comma friends, comma family, etcetera etcetera. C point लिखिए, interest is allowed, interest is allowed on due basis, interest is allowed on due basis, D U E, due basis. Due basis means next line में लिखिए paid allowed outstanding also allowed. Next line में लिखिए पेड अलाउड, ऐसे बोर्ड पे लिखा हुआ है वैसा लिखना है, paid allowed outstanding also allowed, paid allowed outstanding also allowed.
अब एक बात समझना, बहुत बार क्या होता है, जैसे मान लो मैंने एचडीएफसी बैंक से लोन लिया, एचडीएफसी बैंक से लोन लिया, अब इस लोन पे इंटरेस्ट है वो 1,25,000 का इंटरेस्ट है, बट मैं इंटरेस्ट पे ही नहीं कर रहा हूं। तो एक बात बताओ, 1,25,000 का इंटरेस्ट था, इंटरेस्ट अगर महीने हर ईएमआई मेरी बाउंस हो गई तो आपको पता है इस इंटरेस्ट पे वापस इंटरेस्ट लगेगा, और इस इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगा और 15,000 का, और टोटल आपको 1,40,000 अब पे करना है। तो क्वेश्चन ये आता है कि ये वाला इंटरेस्ट अलाउ होगा या नहीं। देखो इंटरेस्ट जो लोन लिया हाउस प्रॉपर्टी पर्पस के लिए, वो इंटरेस्ट को हम अलाउ करेंगे, लेस करने देंगे, बट बाबू इस इंटरेस्ट पे वापस इंटरेस्ट लगा जिसको बोलते हैं penalty interest, interest on interest, तो क्या ये अलाउ होगा या नहीं? राइट आंसर इज नो, ये अलाउ नहीं है, ये अलाउ नहीं होगा। सो पेनल्टी इंटरेस्ट और you can say that the penal interest is not allowed. तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, interest on interest, interest on interest, bracket में लिखिए penal interest, P E N A L, P E N A L, interest on interest, bracket में लिखिए penal interest, bracket close, is not allowed as deduction. Penal interest bracket close is not allowed as deduction, is not allowed as deduction, is not allowed as deduction. चलिए अब मुझे एक बात बताइए, जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं और एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। बेटा जैसे तुम्हारा नाम क्या है? आरती। कितना बढ़िया नाम है, आरती। अब हुआ क्या, मान लो हमारे बैच में एक स्टूडेंट है जिसका नाम है आरती। आरती, आरती सही है स्पेलिंग, डबल ए आता है, हाँ आरती। अब आप चीजों को समझना, आरती की शादी हो गई, हंस क्यों रही है, क्या नहीं होगी ये? अब शादी हो गई उसमें हंसने की बात तो थी नहीं, रोने की बात है। तो अब एक बात समझो, आरती की शादी हो गई और शादी के बाद हुआ क्या, शादी के बाद, अरे भाई आरती की शादी हो गई, शादी के बाद इन्होंने अपना एक घर खरीदा।
भाई ये पुणे के बच्चे इतने अश्लील बच्चे हैं ना, अश्लीलता का अगर कंपटीशन हो तो नंबर वन पे चले जाए ये लोग, ठीक है। हाँ, तो ये आरती ने क्या किया, आरती और आरती के हस्बैंड ने एक घर खरीदा। आरती और आरती के हस्बैंड ने एक घर खरीदा। अब एक बात समझना, इन्होंने जो ये घर खरीदा बहुत ही प्यारा घर था, और ये जो घर खरीदा इसके लिए लोन लिया है, वो लोन लिया है एसबीआई से, means State Bank of India से लोन लिया है, और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से लोन लिया है 9.5% की इंटरेस्ट रेट से। इंटरेस्ट रेट है वो 9.5% है, ठीक है। एसबीआई से लोन लिया और इस लोन से ये घर बनाया, घर खरीदा, इसका इंटरेस्ट अलाउ होगा। अब हुआ क्या, आरती एक दिन कहीं पे जा रही थी, उसको उसका कोई पुराना फ्रेंड मिल गया, पुराना फ्रेंड मिल गया जो इंटरमीडिएट में साथ में था। तो जैसे ही वो मिला उससे पूछा, अरे कैसे तुम, अरे यहां कैसे? तो बोला अरे मैं तुम कैसे, ऐसे ही दोनों ने कॉफी पीने गए। और कॉफी पीते पीते कॉफी पीते पीते उससे पूछा कि भाई तुम क्या कर रहे हो? तो उसने बताया कि अरे मैंने अभी तो के आईसीआईसीआई बैंक ज्वाइन किया है, मैं आईसीआईसीआई बैंक में मैनेजर हूं। तो वो जो फ्रेंड है वो आईसीआईसीआई बैंक में क्या है, मैनेजर। क्या है, मैनेजर। आरती ने बोला वाओ वेरी गुड। फिर आरती ने बताया कि हमने भी हमारा घर खरीदा अभी। तो मैनेजर था, उसने पूछ लिया कि घर लोन लेके खरीदा? बोले हाँ। तो क्या लोन लेके खरीदा तो कहां से लोन लिया? तो बोले एसबीआई से। तो क्या कितना इंटरेस्ट रेट है? बोला 9.5%। बोला तुम पागल हो क्या, तुम आईसीआईसीआई बैंक में बोलती मैं सस्ते में लोन करा देता, 7% में लोन करा देता। तो आरती ने बोला कोई बात नहीं अभी करा लो। तो उस बंदे ने क्या किया, आरती ने क्या किया, पहले लोन लिया था वो एसबीआई से लिया था, और एसबीआई से लोन लेके और ये घर बनाया, ये घर बनाया। अब इन्होंने क्या किया, आईसीआईसीआई बैंक से लोन लिया, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक से लोन मिला 6% में, मान लो सस्ते में मिला। फ्रेंड है वो मैनेजर था, फ्रेंड है जो बेनिफिट, ये बोलते फ्रेंड है जो बैंक में था तो उससे इंटरेस्ट रेट का बेनिफिट मिला, ठीक है, और कम रेट में लोन मिला। अब एक बात समझना, कोई भी आवाज निकाल लेना, ये गंदी सी आवाज अगर निकाली ना, ठीक है, मैं थप्पड़ मार दूंगा। फ्रेंड जो था फ्रेंड है, वो आईसीआईसीआई बैंक में था और आईसीआईसीआई बैंक से लोन लेके और एसबीआई का लोन रीपे कर दिया। आईसीआईसीआई बैंक से लोन लेके और एसबीआई का लोन रीपे किया और अल्टीमेटली एसबीआई का पहले लोन लेके घर बनाया था। मेरा क्वेश्चन आपसे यह है कि अब आईसीआईसीआई बैंक को जो इंटरेस्ट जाएगा वो इंटरेस्ट का डिडक्शन सेक्शन 24 बी में मिलेगा या नहीं मिलेगा? आपको क्या लगता है, यस और नो? भाई ये इंटरेस्ट लेस होगा या नहीं होगा? हाँ, क्या लगता है, क्या आईसीआईसीआई बैंक का इंटरेस्ट जो अब जाएगा हर साल, क्या उसका डिडक्शन मिलेगा या नहीं मिलेगा? चलो, कितने लोग बोलते हैं कि आईसीआईसीआई बैंक को जो इंटरेस्ट दिएंगे उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा? नहीं मिलेगा वाले कितने लोग बोलते हैं मिलेगा सर? ऑनलाइन वालों कितने लोग बोलते हैं मिलेगा? बाकी कुछ लोगों ने हाथ ही ऊपर नहीं किए। बेटा हाथ ऊपर करने के लिए भी होता है करके, ठीक है? तो भैया अरे भाई प्लीज हाथ ऊपर कर लिया करो। जब भी मैं आपसे अगर पूछता हूं, जब आंसर आधे लोगों ने बेचारे ने, कुछ कुछ लोगों ने पहले हाथ ऊपर किया, दूसरे वाले में छह सात, बाकी ऐसे देख रहे हैं, एवरेज कर लो। देखो राइट आंसर इज, अगर कभी भी आप अगर नया लोन लिया, नया लोन पुराने लोन को रीपे करने के लिए, और पुराना लोन घर के लिए लिया था, तो इनडायरेक्टली यही तो हुआ ना कि ये वाला पैसा घर के लिए ही तो लगा है। हाँ भाई, इनडायरेक्टली तो वही हुआ ना भाई, ये वाला पैसा जो है ये घर के लिए ही तो लगा है। तो आंसर इज ये इंटरेस्ट आपको अलाउ हो जाएगा। क्यों नहीं होगा? आप ऐसा क्यों बोल रहे हो कि ये तो सर रीपे, अरे भाई अल्टीमेटली तो ये पैसा आपने घर के लिए लिया था, अब इसी लोन को पे करने के लिए लिया, तो अल्टीमेटली तो ये पैसा घर में ही लगा है ना। हाँ, अब जैसे मान लो मैंने इस बंदे से लोन लिया दस लाख का, और ये रोज आके घर के बाहर खड़ा हो जाता था, बोला पैसा दो पैसा दो, मैंने किसी और से लेके इसके मुंह पे मारा पैसा, ठीक है, तो किसी और से लेके भले इसके मुंह पे मारा है, बट वो पैसा अल्टीमेटली तो घर में ही लगा है ना, तो भैया इंटरेस्ट अलाउ हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, अगर आप इंटरेस्ट इंडिया के बाहर किसी को पे कर रहे हो, जैसे हो सकता है ना, यहां पे अपन बात करते हैं आरती की, तो आरती ने क्या किया पता है? आरती ने लोन लिया किसी यूएसए के बंदे से जिसका नाम है मिस्टर सैम, इसमें ओ जैसी कोई बात थी नहीं, शादीशुदा औरत है, ठीक है, अब यार इसमें ओ, ओ क्या होता है? तो एक बात समझना, यहाँ पे इसने लोन लिया, वो किससे लिया? मिस्टर सैम से। बोलो किससे? मिस्टर सैम से। और मिस्टर सैम नॉन रेजिडेंट है, कहां का है? यूएसए का। अब एक बात समझना, आरती ने सैम से लोन लिया, तो सैम से लोन लिया और सैम को इंटरेस्ट दे रही है एक लाख पचास हजार का। सैम को क्या दिया? इंटरेस्ट। क्या दिया? इंटरेस्ट। एक लाख पचास हजार का सैम को इंटरेस्ट दिया। अब एक बात बताओ, इंटरेस्ट अगर आप इंडिया के बाहर किसी को दे रहे हो, कहां दे रहे हो? इंडिया के बाहर। सही बोल रहा हूं, सही बोल रहा हूं, हाँ सही बोल रहा हूं। अगर आप इंटरेस्ट है, मैं बता रहा हूं, मैं मेरे को पढ़ाना छोड़ देना पड़ेगा फिर, ठीक है। अगर कोई इंटरेस्ट है वो इंडिया के बाहर किसी को दे रहे हो तो उस इंटरेस्ट पे आपको टीडीएस काटना पड़ेगा। क्या काटना पड़ेगा? टीडीएस काटना पड़ेगा। क्या काटना पड़ेगा? टीडीएस। अब ये एक लाख पचास हजार का इंटरेस्ट दिया, अगर एक बात बताओ, इस पे मान लो टीडीएस की रेट क्या होती है, वो टीडीएस में आएगा, बट मान लो इस पे तीस परसेंट का टैक्स कटता है, टीडीएस कटता है, तो यहां पे आरती को जब ये सैम को इंटरेस्ट देगी तो उस पे टीडीएस काटना पड़ेगा और ये टीडीएस काट के और गवर्नमेंट को जमा कराना पड़ेगा, तभी ये इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। बड़ा लॉजिकल है ना, क्योंकि एक बात बताओ, सैम तो यूएसए में बैठा है, उसको इंडिया से इनकम हो रही है, तो वो तो वहां पे है जो पिज्जा खा लेगा पैसे का, वो इंडिया में आके टैक्स तो भरेगा नहीं। तो अगर आप इंडिया के बाहर किसी को इंटरेस्ट दे रहे हो ना, तो उसका पहले ही टीडीएस काट के और गवर्नमेंट को जमा करा दो, तो ही हम इंटरेस्ट का डिडक्शन देंगे, अदरवाइज डिडक्शन नहीं देंगे। बट इंडिया में किसी को पे कर रहे हो तो दिक्कत नहीं है, क्योंकि इंडिया में जो पे कर रहे हो वो तो गवर्नमेंट कभी भी उसको पकड़ के उससे टैक्स ले सकती है ना। तो इंडिया के बाहर अगर किसी को आप इंटरेस्ट दे रहे हो तो उसका क्या काटना पड़ेगा? टीडीएस। टीडीएस काटो के गवर्नमेंट को जमा कराओगे तो ही आपको डिडक्शन मिलेगा। लिखिए पॉइंट नंबर कितने हो गए थे इंटरेस्ट में? A B C D, D D हो गए थे, तो लिखो पांचवा ई, लिखो E, if any fresh loan, if any fresh, F R E S H, if any fresh loan is taken, if any fresh loan is taken if any fresh loan is taken for repayment of earlier loan, if any fresh loan is taken for repayment of earlier loan and earlier loan was taken, and earlier loan was taken, and earlier loan was taken for the purpose of house property, for the purpose of house property, then interest on fresh loan, then interest on fresh loan, then interest on fresh loan, then interest on fresh loan is allowed as deduction. Then interest on fresh loan is allowed as deduction. उसके बाद लिखो पॉइंट नंबर एफ, लिखो if any interest, if any interest is paid slash payable, if any interest is paid slash payable outside India, outside India shall not be allowed as deduction, shall not be allowed as deduction, shall not be allowed as deduction if TDS not deducted, if TDS not deducted on such interest, if TDS not deducted on such interest, if TDS not deducted on such interest. Done. ये कौन सा पॉइंट था? जी एफ था। इसके बाद क्या आता है? तो लिखो जी। एग्जाम में कभी भी ऐसा आप पॉइंट लिखते हो ना, जैसे मान लो एग्जाम में क्वेश्चन आया चार पांच मार्क का, और चार पांच मार्क का क्वेश्चन आया, मान लो सात मार्क का क्वेश्चन है और आपको आंसर पॉइंट में देना है, तो नेवर राइट वन टू थ्री फोर। आपको हमेशा क्या लिखना चाहिए पता है? A B C D E F ऐसा लिखना चाहिए। रीजन इज बीइंग, मान लो आठ मार्क का क्वेश्चन है, आठ मार्क का क्वेश्चन है और आपने पॉइंट लिखने हैं, तो आप अगर वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, आप एक बात बताओ, आप अगर सात पॉइंट लिख के आते हो तो एग्जामिनर को सीधा दिखता है ना आपने सात लिखा है, तो वो सात मार्क ही देगा। और अगर आप एबीसीडी, तो उसको थोड़ी पता है जी सातवें पे आता है।
उसको थोड़ी पता है कि जी सातवें पे आता है, तो हो सकता है वहां आठ में से आठ मिल जाए। सर कोई लॉजिक नहीं था इसका। <laughs> अच्छा ये बोलते, ये बोलते एबीसीडी से अच्छा बुलेट पॉइंट बना दो करके, ठीक है। अब बुलेट पॉइंट तो मुझे पता नहीं, बट एबीसीडी तो भी ठीक लगता है ना ऐसा। एबीसीडी लिखने का अच्छा रहता है, बुलेट पॉइंट में तो फिर उसको पता नहीं, वो भूलते भूलते पिछले क्वेश्चन का आंसर रहेगा, तो उसको लगना तो चाहिए कि भाई लिंक है, सब सेक्शन है, नहीं तो उसको लगेगा ये क्लॉजेज है, ऐसा नहीं, सब सेक्शन लिंक है ऐसे। हाँ, टीडीएस वाले में क्या होता है, देखो बड़ा सिंपल है, अगर इंडिया से किसी को ब्याज मिल रहा है तो उसके लिए टैक्सेबल होगा इंडिया में, उसको टैक्स भरना पड़ेगा। बट ये तो बाहर बैठा है ना, अपने को पता नहीं ना ये टैक्स भरेगा या नहीं भरेगा। तो इसको क्या बोला आरती को कि जब भी तू सैम को इंटरेस्ट देती है ना, तो ये इंटरेस्ट 150 दिया, ये हम अलाउ तभी करेंगे जब तुझे इसका टीडीएस काट के देना है पैसा। तो अगर इसने नहीं काटा तो फिर इंटरेस्ट अलाउ नहीं होगा, टीडीएस काट के और पैसा पे करना है। बट अगर आप इंडिया में किसी को पे कर रहे हो तो टीडीएस नहीं काटा तो चलेगा। यहां जैसे अपन बैंक से लोन लेते हो तो बैंक का टीडीएस काटने की जरूरत है, बट इंडिया के बाहर से किसी से लिया तो उसका टीडीएस काटना पड़ेगा, ठीक है। चलिए उसके बाद आपका पॉइंट नंबर आता है जी, आपको लिखने की अभी जरूरत नहीं, एक बार आप इधर देखिए। इंटरेस्ट की सर कोई लिमिट होती है क्या? लिमिट ऑफ इंटरेस्ट, क्या इंटरेस्ट की कोई लिमिट होती है या जितना इंटरेस्ट है वो सब लेस होगा? लिमिट होती है क्या? इंटरेस्ट की कोई लिमिट होती है या जितना इंटरेस्ट है वो पूरा अलाउ होगा? तो लॉ मेकर्स बोलते हैं कि दो पार्ट। सबसे पहले अगर आपका प्रॉपर्टी जो है वो प्रॉपर्टी मान लो एलओपी है या डीएलओपी है। एलओपी का मतलब, डीएलओपी का मतलब deem to be let out. अगर एलओपी है या डीएलओपी है तो बाबू इस पर्टिकुलर केस में आपकी कोई लिमिट नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, इस पर्टिकुलर केस में आपकी कोई लिमिट नहीं है, there is no limit. No limit का मतलब होता है कि जितना भी इंटरेस्ट है फुल इंटरेस्ट अलाउड। लॉजिकल है कि एलओपी डीएलओपी पैसा कमा के दे रही है और कमा के दे रही है, हर चीज आ रही है, municipal value, fair rent, standard rent, ये सब चीजें आ रही है, तो इंटरेस्ट जितना है उतना सब अलाउ हो जाएगा। भले दो लाख, चार लाख, दस लाख, पचास लाख, एक करोड़, दो करोड़, कितना भी इंटरेस्ट है वो पूरा आपको यहां लेस करने का मौका मिलेगा। क्या मिलेगा? लेस करने का मौका मिलेगा। लेकिन बेटा एसओपी के केस में लिमिट होती है।
जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है, और सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी आपकी कितनी हो सकती है टोटल? दो, मैक्सिमम टू मैं लिख लूं, क्या मैक्सिमम दो हो सकती है एसओपी? एसओपी के केस में लिमिट है, जो एसओपी कौन सी, जो आप रहने के लिए यूज कर रहे हो, रेसिडेंस वाली। अब एसओपी के केस में लिमिट है, बट कितना लिमिट है, क्या लिमिट है, इधर देखने की कोशिश करना, समझने की कोशिश करना, कॉपी बाद में कर लेना। एसओपी में लिमिट है और इसमें दो केस आते हैं, एक तुम्हारा स्पेशल केस और एक तुम्हारा जनरल केस। तो एक तुम्हारा स्पेशल केस और एक तुम्हारा जनरल केस। अब स्पेशल केस वाला पॉइंट यह बोलता है कि भैया तीन कंडीशन, अगर तीन कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो वो स्पेशल केस में आएगा। सबसे पहला कि if loan is taken, loan is taken on और आफ्टर 1/4/1999, मींस लोन आपने 1/4/99 के बाद में लिया है। दूसरी condition, loan is taken for purchase और कंस्ट्रक्शन ऑफ प्रॉपर्टी। लोन जो लिया है वो आपने परचेज या कंस्ट्रक्शन के लिए लिया है। एंड तीसरी कंडीशन कि if loan is taken for construction then construction should be completed within the period of 5 years from end of financial year in which loan was taken, in which loan was taken. अगर आपकी ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड होती है, loan is taken on और after 1/4/1999, loan is taken either for purchase या construction of the property, and if loan is taken for the construction then construction should be completed within the period of 5 year from the end of the financial year in which loan was taken, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको मैक्सिमम इंटरेस्ट 2 लाख का डिडक्शन मिलेगा।
लेकिन अगर आप इसमें नहीं आते तो अदरवाइज के केस में आपको मैक्सिमम डिडक्शन है वो थर्टी थाउजेंड रुपीज का मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। देखो दो चीजें, सबसे पहले इंटरेस्ट का लिमिट कितना है, तो इंटरेस्ट का लिमिट डीएलओपी एलओपी में बिल्कुल लिमिट नहीं है, जितना इंटरेस्ट है वो पूरा अलाउ करो। लेकिन मैं बताऊं, आप लास्ट क्वेश्चन जब करेंगे ना हम हाउस प्रॉपर्टी का, तब भी आप यहां पे एक बार कंफ्यूज होंगे। मैं जब भी एलओपी बोलूंगा डीएलओपी बोलूंगा तो भी आपके दिमाग में दो लाख का लिमिट आएगा, मत लाना। और मैं प्रूव करके बताऊंगा कि जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा और मैं बोलूंगा इंटरेस्ट कितना अलाउ होता है एलओपी डीएलओपी, और आप फटाक से बोलोगे मैक्सिमम दो लाख करके, ठीक है, नहीं है लिमिट। एलओपी डीएलओपी के केस में बिल्कुल भी लिमिट नहीं है, कोई लिमिट नहीं, पूरा इंटरेस्ट अलाउ है, भले दस लाख पंद्रह लाख बीस लाख पच्चीस लाख कितना भी इंटरेस्ट है सब अलाउ है। बट एसओपी के केस में, एसओपी आपकी जो दो घर रहने के लिए ले सकते हो उसमें इंटरेस्ट कितना अलाउ होगा, तो दो पार्ट, एक तो स्पेशल केस, दूसरा जनरल केस। स्पेशल केस बोलता है कि लोन आपने वन फोर नाइनटी नाइन या उसके बाद में लिया है, क्योंकि यहां पे उन्होंने कुछ अमेंडमेंट किया था लॉ में, तो बोला कि इस डेट के बाद में लोन लिया है। दूसरी कंडीशन, लोन आइदर परचेज के लिए लिया है या फिर कंस्ट्रक्शन के लिए लिया है। लोन जो लिया है वो परचेज के लिए लिया है या फिर कंस्ट्रक्शन के लिए लिया है। मुझे एक बात बताओ, लोन परचेज के लिए लिया है या कंस्ट्रक्शन के लिए लिया है, तो ही अगर रिपेयर रिनोवेशन के लिए लिया है तो यहां पे नहीं आएगा। परचेज के लिए, घर खरीदने के लिए या घर बनाने के लिए लोन लिया है। और तीसरा, अगर घर बनाने के लिए लिया है, क्योंकि तीसरा पॉइंट तभी लगेगा जब कंस्ट्रक्शन है, तीसरा पॉइंट तभी लगेगा कि if loan is taken for construction then construction should be completed within the period of five years from the end of the financial year in which loan was taken. तो अगर ये इस केस में आ जाता है आपका केस, तो आपको मैक्सिमम दो लाख का डिडक्शन मिलेगा इंटरेस्ट का। बट अगर इसमें नहीं आता है तो मैक्सिमम आपको थर्टी थाउजेंड का डिडक्शन मिलेगा। अब आप मुझे बोलोगे कि इस केस में कब आएगा, तो पहला लोन वन फोर नाइनटी नाइन, जैसे आजकल लोन लेते हैं वो वन फोर नाइनटी नाइन के बाद वाला हुआ। परचेज या कंस्ट्रक्शन के लिए लिया, और कंस्ट्रक्शन के लिए लिया है तो जिस ईयर में आपने लोन लिया है उस ईयर के एंड से पांच साल के अंदर अंदर वो घर बन जाना चाहिए। जैसे फॉर एन एग्जांपल आपने लोन लिया, वो लोन लिया नाइनटीन जुलाई दो हज़ार बीस को, तो ये फाइनेंशियल ईयर आपका कौन सा वाला है, दैट इज द बीस इक्कीस है। इसका एंड होगा थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार इक्कीस, तो यहां से आपको कितने साल लेने हैं, पांच साल, और पांच साल लेने हैं, इसका मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार छब्बीस, इस डेट तक आपका घर का क्या हो जाना चाहिए, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाना चाहिए।
इस डेट तक थर्टी फर्स्ट मार्च 2026 तक आपके घर का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो अगर थर्टी फर्स्ट मार्च 2026 तक कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ तो ही वो स्पेशल केस में आएगा। अब आप मुझे बोलोगे तीस हजार वाली लिमिट कब लगेगी? तो देखो, पहला तो अगर लोन इस डेट के पहले ले रखा है, तो लोन अगर आपने इस डेट के पहले ले रखा है, भले परचेज कंस्ट्रक्शन किसी के लिए भी लोन आपने वन फोर नाइनटी नाइन से पहले ले रखा है, तो उसमें मैक्सिमम डिडक्शन तीस हजार का ही मिलेगा। या फिर लोन आपने परचेज कंस्ट्रक्शन के लिए नहीं लिया, रिपेयर रिनोवेशन के लिए लिया है, तो आपको मैक्सिमम थर्टी थाउजेंड। या फिर आपने लोन कंस्ट्रक्शन के लिए लिया था लेकिन कंस्ट्रक्शन पांच साल के अंदर अंदर कंप्लीट नहीं हुआ, पांच साल के अंदर अंदर कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हुआ, तो आप थर्टी थाउजेंड की लिमिट में चले जाओगे। तो देखो इंटरेस्ट का लिमिट क्या है, तो आप इसे याद रखेंगे, इंटरेस्ट का लिमिट दो पार्ट। सबसे पहले अगर एलओपी है, लेट आउट प्रॉपर्टी, या deem to be let out property, तो इंटरेस्ट का कोई लिमिट नहीं है, जितना इंटरेस्ट है वो पूरा अलाउ। लेकिन एसओपी है तो उसमें इंटरेस्ट का लिमिट है। एसओपी में स्पेशल केस है या जनरल केस है। अगर स्पेशल केस है तो उस पर्टिकुलर केस में कब आएगा? स्पेशल केस में loan is taken on और after one four nineteen ninety nine, loan is taken for either purchase या construction of property, and if loan is taken for construction then construction has to be completed within the period of 5 year from the end of the financial year in which loan was taken. तो मैक्सिमम डिडक्शन कितना मिलेगा? 2 लाख का। और अगर आप इसमें स्पेशल केस में नहीं आते हैं तो आपको मैक्सिमम डिडक्शन कितना मिलेगा? 30,000। कितना मिलेगा? 30,000। You got my point और नॉट? यस। कॉपी करो जो आपको बोर्ड पे दिख रहा है उसको, कॉपी करो जो आपको बोर्ड पे दिख रहा है। हाँ, ये पर ईयर का है, thirty thousand two, two lakh every year का। ये कैसे कैसे मिलेगा देखेंगे अपन।
किसी ने क्वेश्चन पूछा कि मैंने लिया पर्सनल लोन के नाम से है बट यूज हाउस प्रॉपर्टी में किया है, डिडक्शन मिलेगा या नहीं मिलेगा? भले आपने पर्सनल लोन के नाम से लिया है बट पैसा यूज अगर हाउस प्रॉपर्टी में हुआ है तो आपको डिडक्शन मिलेगा। हाँ, कंडीशन लगेगी ही नहीं। अगर कोई भी लोन है वो परचेज के लिए है तो थर्ड वाली कंडीशन लगेगी ही नहीं। सिर्फ पर, हाँ, तो परचेज में आपको ये देखना है लोन परचेज के लिए है, लोन वन फोर नाइनटी नाइन के बाद है, मैक्सिमम दो लाख का इंटरेस्ट। ये तीसरी कंडीशन तभी लगेगी जब लोन आपने कंस्ट्रक्शन के लिए लिया है। समझ रही है? पांच साल में घर नहीं बना तो तीस हजार का डिडक्शन मिलेगा इंटरेस्ट का। फिर रुक जा, आएगा। चलो हम।
यस पीपल, कोई बोल रहा है वेरीफाई कैसे होगा कि पर्सनल वाला लोन, वो तो पता चलेगा ना, आपने बैंक में आया और वही पैसा गया है घर के लिए, तो वो तो ट्रैकिंग होगी ना। स्पेशल पॉइंट के फर्स्ट पॉइंट में लिखा है लोन इज टेकन ऑन और आफ्टर 1/4/1999, फर्स्ट अप्रैल है ये, 1/4। हाँ क्या 5 years from the end of the financial year in which loan was taken, इसके अंदर अंदर कंस्ट्रक्शन होना चाहिए तो ही 2 लाख। जैसे लोन आपने इस डेट को लिया तो ये फाइनेंशियल ईयर आपका 20-21 है, तो 20-21 पूरा कब होगा, 31 मार्च 2021 को। तो यहां से 5 साल अगर आप काउंट करोगे तो कितना आएगा, 31 मार्च 2026 आएगा ना। हाँ, इस डेट तक आपका कंस्ट्रक्शन, भाई जिस फाइनेंशियल ईयर में लोन लिया उसको छोड़ दो, उसके बाद के 5 फाइनेंशियल ईयर, यही तो लिखा है कि 5 years from the end of the financial year in which loan was taken. हाँ, कंस्ट्रक्शन आप इसके अंदर अंदर करो ना। इंटरेस्ट कौन से ईयर से अलाउ होगा, तू ये बोल रहा है, मैं बताऊंगा वो। आप सिर्फ लिमिट याद रखो, लिमिट 2 लाख है अभी। तो रुक जा, रुक जा, ऐसा नहीं होगा। हाँ आएगा, ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट अलाउ होगा या नहीं आएगा, रुक जाओ, रुक जाओ। अब लिखो, ये पॉइंट नंबर जी था ना, जी के बाद पॉइंट कौन सा आता है, एच। लिखो point number H. Point number H में लिखो other expenses. Point number H में लिखो अदर एक्सपेंसेस। अदर एक्सपेंसेस में क्या-क्या आ सकता है, जैसे घर का रिपेयर एंड मेंटेनेंस, घर का रिपेयर एंड मेंटेनेंस। दूसरा लिखो घर का इंश्योरेंस एक्सपेंसेस, इंश्योरेंस एक्सपेंसेस। तीसरा लिखो पार्किंग चार्जेस वगैरह अगर कुछ लग रहा है तो पार्किंग चार्जेस। चौथा लिखो सोसाइटी चार्जेस, parking charges, society charges, उसके बाद जैसे electricity and water charges, electricity and water charges, etcetera etcetera. तो आपने लिखा repair and maintenance, insurance expenses, parking charges, society charges, electricity and water charges, इन सब का क्या होगा? तो मैं बताऊं, इन सब का not allowed, not allowed because 30% standard deduction on NAV is allowed. तो आपने लिखा, आपने लिखा not allowed because 30% standard deduction on NAV is allowed. Not allowed, ये सब अलाउड नहीं होंगे क्योंकि आपको 30% फ्लैट डिडक्शन दे दिया, क्या एनएवी का 30% ले लो बस। NAV means net asset, net annual value. गांव में से म्युनिसिपल टैक्स के बाद नाव बचा, वो नाव, तो नाव का आपको 30% स्टैंडर्ड डिडक्शन देते हैं, 30% ऑफ द नाव। हाँ भाई, हाँ क्या हुआ? ए भाई please, he is asking something good, really please listen. General tax नहीं, नहीं, ज-, क्या दिया 1999 से पहले? लोन उससे पहले लिया नहीं, क्या बोल रहा है मैं समझा। 99 से पहले लोन लिया है, इंटरेस्ट अभी पे कर रहे हो क्या लोन पे कर दिया है? इंटरेस्ट पे कर रहा है ना, तो 30,000 में जाएगा, तो 30,000 में जाएगा। क्या रिनोवेशन के लिए लिया तो 30,000 में, सीधा 30,000 में। इधर तभी आएगा जब परचेस कंस्ट्रक्शन के लिए लेना है, 1499 के बाद लेना है, और अगर कंस्ट्रक्शन के लिए लिया तो कंस्ट्रक्शन आपका 5 साल के अंदर अंदर कंप्लीट होना चाहिए, जिस ईयर में लोन लिया उस ईयर से, तो मैक्सिमम 2000, बाकी केसेस में 30,000। कैसे?
तो आगे वाले के लिए रेंट में जाएगा ना हाउस प्रॉपर्टी, आपके लिए कुछ नहीं, बिजनेस का खर्चा है वो। चलो क्यों नहीं, रिपेयर रिनोवेशन के लिए अगर लोन लिया तो इधर ना, अरे ये लोन की बात हो रही है ए भाई, आपको रिपेयर का खर्चा, मेंटेनेंस का खर्चा अलाउ नहीं होता, बट रिपेयर के लिए लोन लिया तो लोन का इंटरेस्ट तो अलाउ होगा ना यहाँ पे। दोनों अलग अलग है बाबू। ये लोन है, लोन लेके घर रिनोवेट कराया, तो लोन लेके घर रिनोवेट कराया तो रिनोवेशन का खर्चा अलाउ नहीं है, बट उसका इंटरेस्ट तो अलाउ है ना। हाँ चलिए अब आप रुकिए। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, हमने कुछ टाइम पहले एक्चुअल रेंट लिखा था। देखो एक्चुअल रेंट में क्या लिखा था, actual rent is equal to rent received, हाँ, रिसीवेबल माइनस अनरियलाइज्ड रेंट। चलो इधर देखो, आप सब लोग मेरी तरफ देखो, कुछ नहीं लिखना है, मेरी तरफ देखो, कुछ नहीं लिखना है, आप मेरी तरफ देखो। किसी का एग्जाम्पल लेते हैं, आपका नाम क्या है? हाँ साहिल, साहिल ना, इतना ही है। हाँ चलो इधर देखो, सब लोग इधर देखो। एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर साहिल, साहिल में एच एस एच आता है। ओ तुमको बड़े लड़कों की स्पेलिंग पता है। मिस्टर साहिल, मिस्टर साहिल। अब हुआ क्या, मिस्टर साहिल ऑनलाइन, इधर देख, वो बंदा क्या कर रहा है ऑनलाइन में बैठे बैठे, इधर देखना। हाँ मिस्टर साहिल है, इसका एक घर है, ये वाला, ये घर है, और मिस्टर साहिल ने ये घर भाड़े पे दिया था, ये घर भाड़े पे दिया था, और ये भाड़े पे दिया था किसको पता है? ये घर भाड़े पे दिया था हमारे ऑनलाइन की एक स्टूडेंट है जिसका नाम है दीक्षा करके, ठीक है। हम तो एक मिस दीक्षा है, दीक्षा, दीक्षा को भाड़े पे दिया ये घर। अब हुआ क्या, दीक्षा को ये घर भाड़े पे दिया, दीक्षा पर मंथ का भाड़ा दे रही है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज पर मंथ। तो साहिल इस घर का ओनर है और दीक्षा क्या हुई, टेनेंट। अब हुआ क्या, तो एक्चुअल रेंट कैसे निकालेंगे, बड़ा सिंपल है, रेंट रिसीव्ड प्लस रिसीवेबल।
माइनस अनरियलाइज्ड रेंट। ये क्या होता है कि देखो पचास हजार रुपया पर मंथ का रेंट है तो बारह महीने का रेंट कितना होना चाहिए? छह लाख। तो छह लाख आएगा एक्चुअल रेंट। एक्चुअल रेंट कितना आएगा? छह लाख। अब एक चीज समझना, मान लो हो सकता है ना ऐसा कि इस साल में पचास हजार का जो रेंट है उसमें से दस महीने का रेंट तो मिल गया है, दो महीने का मिलना बाकी है। ऐसा भी तो हो सकता है ना, बाकी है। दीक्षा ने बोला सर मेरे पास नहीं है पैसा, मैं अगले साल दे दूंगी। हो सकता है ना ऐसा। तो टैक्स लगेगा वो पूरे पे लगेगा, मतलब पचास हजार मल्टीप्लाई बाय दस एंड पचास हजार मल्टीप्लाई बाय दो, तो रेंट रिसीव्ड हो गया पांच लाख का, प्लस रिसीवेबल कितना है एक लाख, तो टैक्स कितने पे लगेगा? छह लाख, मतलब एक्चुअल रेंट छह लाख। आपको रेंट रिसीव्ड नहीं हुआ तो भी इनकम में आएगा, rent received plus receivable. But आप बोलोगे ये फिर अनरियलाइज रेंट क्या है? देखो अगर कोई बंदा आपका पैसा खा के चला जाता है, रेंट देता ही नहीं है, सिंपल वर्ड में बोल सकते हैं bad debts of the rent. अगर bad debts of the rent है तो वो अनरियलाइज रेंट में जाएगा। जैसे मान लो इस एग्जांपल में क्या हुआ कि जो साहिल है, दीक्षा को भाड़े पे दिया घर, दीक्षा ने दस महीने का रेंट दिया, मान लो दो महीने का रेंट है वो बाकी है और दीक्षा वो दो महीने का रेंट दे ही नहीं रही है। दीक्षा दो महीने का रेंट दे ही नहीं रही है, अनरियलाइज हो गया, बैड डेट्स हो गया, तो यहां पे एक्चुअल रेंट निकालते टाइम वो लेस होगा। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे फिर कैसे होगा, दो महीने का रेंट मिल नहीं रहा है तो रेंट रिसीव्ड दस महीने का पांच लाख, रिसीवेबल एक लाख मिलने वाला था और मान लो वो एक लाख आपका नहीं मिल रहा है, तो यहां पे एक्चुअल रेंट कितना होगा? पांच लाख। एक्चुअल रेंट कितना होगा? पांच लाख। लेकिन एक चीज समझना, ये जो अनरियलाइज रेंट है ना, ये लेस तभी होगा, ये लेस तभी होगा जब चार कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। इनकम टैक्स में एक रूल है, जिस रूल का नंबर है rule number four. Income tax rules में ऐसा रूल बनाया हुआ है रूल फोर, और रूल फोर की चार कंडीशन है, और ये चार कंडीशन आपने सेटिस्फाइड कर ली तो ही वो अनरियलाइज रेंट उधर लेस करने को मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। सर कौन कौन सी है चार कंडीशन? पहली कंडीशन है कि आपकी टेनेंसी बोनाफाइड टेनेंसी होनी चाहिए। क्या बोला? बोनाफाइड का मतलब क्या होता है? बोनाफाइड जो है वो बोनाफाइड का मतलब क्या होता है बताओ, बताओ मुझे कि भाई आपकी जो टेनेंसी है वो टेनेंसी बोनाफाइड टेनेंसी होनी चाहिए। बोनाफाइड का मतलब क्या होता है?
बोनाफाइड मींस, बोनाफाइड मतलब टेनेंसी बोनाफाइड होनी चाहिए। Bonafide means, bonafide means right answer is वो टेनेंसी आपकी जेन्युइन होना चाहिए, मींस जेन्युइन होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि ऐसे ही आपने टेनेंसी जेन्युइन होनी चाहिए, मतलब टेनेंसी में जेन्युइन टेनेंसी अग्रीमेंट वगैरह होना चाहिए। पहली कंडीशन है बोनाफाइड टेनेंसी होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन यह है कि भैया अगर आपका अनरियलाइज रेंट हुआ है तो आपने इस टेनेंट को इस घर से भगा दिया हो, मींस घर से आपको निकालना पड़ेगा उसको। आप ऐसा नहीं बोल सकते कि खुद के घर में वो पड़ा है, रह रहा है और आप बोलते हो अनरियलाइज, पैसा नहीं दे रहा। ऐसे कैसे भाई? अगर मान लो वो पैसा नहीं दे रहा है तो उसको धक्के देके बाहर निकालो ना। आप ऐसा तो नहीं कर सकते ना कि भाई वो पैसा भी नहीं दे रहा है और निकल भी नहीं रहा, ऐसा थोड़ी होता है। तो हम यहां पे अनरियलाइज रेंट तभी लेस करने देंगे, पहला टेनेंसी बोनाफाइड होनी चाहिए, दूसरा वो टेनेंट ने वो घर खाली कर दिया हो, क्या कर दिया हो, घर खाली कर दिया हो। तीसरी कंडीशन क्या वो टेनेंट ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप ही के दूसरे घर में रह रहा है, नहीं तो लोग क्या करेंगे, मान लो पुणे में मेरे तीन घर है, मैंने एक घर से उसको भगा दिया, बोला पैसे नहीं दे रहा था, मैंने भगा दिया दीक्षा को, और मैंने दीक्षा को दूसरे घर में रख लिया करके, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो that tenant should not occupied any other property of the same assessee. Babu mobile क्यों देख रहा है? पक्का नहीं देख रहा, हाथ ही देख रहा था, इधर देख प्लीज, मैं जो बोल रहा हूं इस पे ध्यान है कि नहीं है? हाँ तो ऐसा प्लीज ना, मेरे लिए ना, हाँ। इतनी गंदी आवाज कौन ही निकालता है। तो पहली चीज टेनेंसी बोनाफाइड आनी चाहिए, दूसरा उस टेनेंट को घर से धक्के देके बाहर निकाल दिया हो, तीसरा उस टेनेंट को अपने किसी और घर में ना रखा हो, और चौथी कंडीशन यह है कि आपने कुछ रीजनेबल स्टेप लिए हैं to the recovery of the unrealised rent. Means कुछ ना कुछ आपने रीजनेबल स्टेप लिए हैं, जैसे आपने कुछ पुलिस केस किया है या एडवोकेट का कोई नोटिस भिजवाया है। अगर ये चारों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है तभी आपको अनरियलाइज रेंट लेस होगा, अदरवाइज अनरियलाइज रेंट लेस नहीं होगा। तो आप एक काम करिए, आप वापस एक लाइन छोड़ के लिखिए, actual rent is equal to, actual rent is equal to, actual rent is equal to rent received plus receivable, rent received plus receivable minus unrealised rent.
Rent received plus receivable minus unrealised rent. और फिर एक लाइन छोड़ के ऐसा एच मार्क करके लिखिए अनरियलाइज्ड रेंट, अनरियलाइज्ड रेंट लिखिए इसमें, अनरियलाइज्ड रेंट। यश बोल रहा है कि उसका हमने सामान रख लिया तो यूज कर लो, वो बाल्टी से नहा लो, <laughs> उस बाल्टी से नहा लो और क्या है करके, ठीक है, बाल्टी रखी हो तुमने तो नहा लो उससे, साबुन पड़ा हो आधा यूज किया हुआ तो कर लो। <laughs> अब यार कैसी कैसी बात कर रहे हो। अब एक बात बताओ, अगर ऐसा है कि भाई आपके पास उसकी डिपॉजिट पड़ी है तो, तो फिर एडजस्ट हो जाएगा ना, तो, तो फिर अनरियलाइज नहीं हुआ। अगर उसकी मान लो उसके पास 2 लाख डिपॉजिट पड़ी थी और 1 लाख उस डिपॉजिट से एडजस्ट किया तो फिर अनरियलाइज कहाँ है। अनरियलाइज रेंट लिखा, उसको डैश करके लिखिए, it means, it means, it means, it means rent which is not recovered by owner, it means rent which is not recovered by owner from tenant. It means rent which is not recovered by owner from tenant. Full stop. It is like bad debts of rent. It is like bad debts of rent. It is like bad debts of rent. Full stop. Full stop. It is deductible only. It is deductible. Deductible means less होगा तभी. It is deductible only if following four conditions, if following four condition of rule 4, if following four condition of rule 4 are satisfied. If following four condition of rule 4 are satisfied. पहली कंडीशन लिखो, tenancy should be bona fide. Tenancy should be bona fide. Tenancy should be bona fide. और bona fide की स्पेलिंग लिखोगे B O N A F I F I D. So tenancy should be bona fide, that is the first condition. दूसरा लिखो, tenant should have vacated that house property. Tenant should have vacated. Vacated means V A C A T E D. Tenant should have vacated such house property. Tenant should have vacated such house property. तीसरी कंडीशन लिखो, such tenant, such tenant should not occupy any other house property. Such tenant should not occupy any other house property of same assessee. Such tenant should not occupy any other house property of same assessee. And last condition लिखो, reasonable steps should be taken. Reasonable steps should be taken for recovery of unrealized rent. Reasonable steps should be taken for recovery of unrealized rent. Reasonable steps should be taken for recovery of unrealized rent. ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की वेबसाइट है जिसपे ये अनरियलाइज्ड रेंट से रिलेटेड चीजें रूल नंबर 4 है। चलिए अब आप एक काम करिए, आ जाइए आपकी बुक में क्वेश्चन नंबर 7 पे। आपकी बुक में क्वेश्चन नंबर 7 पे क्या हुआ बाबू, आवाजें क्यों आ रही है तुम लोगों की? बट सर अगर वो कहे कि फ्यूचर में दे देंगे तो अनरियलाइज नहीं हुआ ना, फिर दे देंगे तो आप क्यों बोलोगे अनरियलाइज है? भरोसा कर लो उस पर, ट्रस्ट करो, ट्रस्ट, विश्वास पे ही दुनिया कायम है। विश्वास, विश्वास, विश्वास होता है, विश्वास होता है ना, विश्वास। हाँ, सबका साथ सबका विश्वास ना, सबका विकास होता है वो। चलो ऑल ऑनलाइन के बच्चे, सर अगर कपन किसी से लोन लिए है, वो आईटीआर भी नहीं भर रहा क्योंकि उसकी इनकम 2.5 लाख से कम है, तो डिडक्शन वहाँ मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। आ-, अनिश ऐसा चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, ले लो, आपको कोई लोन देता हो तो। बिन, एक है भिंदा, भिंडा, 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 जैनिल भिंडा, सर उसका बाइक बेच दिया हो जब वो सो रहा था, तुमने बाइक क्यों बेचा, उसी को बेच देते। <laughs> सोई तो रहा था, सो रहा था, उसी को बेच देते उठा के करके, ठीक है, क्या कोई ले लो। <laughs> मतलब तुम ऑनलाइन वालों का दिमाग देख रहे हो कि वो सो रहा था तब हमने उसका बाइक बेच दिया करके, ठीक है, वेरी गुड। तो रिकवरी आपने वहां से कर ली। अब आपके मन में ये डाउट हो सकता है कि सर अभी तो ये अनरियलाइज रेंट है, बट उसने तीन साल बाद आके अपने को पैसा दे दिया, क्या तीन साल बाद उसमें राम आ गए, ठीक है, मतलब भगवान आ गए उसको और बोले कि भाई तुमने किसी का पैसा खाया हुआ है, दे दो जाके, तो उसने दे दिया तो क्या होगा, वो अपन कल परसों पढ़ेंगे, आएगा वो। हाँ, तो ऐसा अभी से अगर मन में आ रहा हो तो अपने मन में ही रखो। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाओ सब लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन बोलता है, सब लोगों का ध्यान इधर होना चाहिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे। Anirudh has a property whose municipal valuation is one lakh thirty thousand per annum. पूरे साल का म्युनिसिपल वैल्यूएशन one lakh thirty thousand per annum है। Fair rent is one lakh ten thousand per annum, fair rent one lakh ten thousand है। And the standard rent fixed by the Rent Control Act is one lakh twenty thousand per annum. The property was let out throughout the year for eleven thousand per month in the previous year. Means हर महीने का रेंट ग्यारह हजार रुपया पर मंथ था। Unrealized rent was eleven thousand and all the condition prescribed by rule four are satisfied. Unrealized rent है वो ग्यारह हजार था, सब कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है। He paid the municipal taxes at the rate ten percent on the municipal valuation. Interest on borrowed capital forty thousand है for the year, means आपने लोन लिया था, उस लोन का इंटरेस्ट चालीस हजार है। Compute his income from house property for the assessment year twenty four twenty five. बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। मुझे एक बात बताइए, इस क्वेश्चन में ये प्रॉपर्टी एसओपी है, एलओपी है या डीएलओपी है? इस क्वेश्चन में प्रॉपर्टी एसओपी है, एलओपी है या डीएलओपी है? राइट आंसर इज एलओपी। कैसे पता चला? क्योंकि भाड़े पे दे रखा है, प्रॉपर्टी लेट आउट थ्रू आउट तो एलओपी है। चलिए तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो बाबू लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर कौन सा है? तो यहां लेकिन साथ साथ में तुम भी कर ही लो ना। Question number seven, page number forty three. Very good, very good. और बेटा उसमें आपको लिखना है अपनी नोटबुक का पेज। हाँ, उसमें जो आपके पास ये कंपाइलर आया है यहां पे लिखोगे आप पेज नंबर आपकी नोटबुक का, जो भी पेज रहे बीस पच्चीस तीस जो भी है, कितना फोर्टी सेवन है तो फोर्टी, फोर्टी सेवन पेज भर दिए तूने।
तो ऐसे तो 800 पेज की बुक लानी पड़ेगी, ठीक है, इतने सारे पेज पढ़ लिए तुमने, चलो कोई बात नहीं, तो 400 पेज की बुक एक और लानी पड़ेगी फिर। चलो तो पेज नंबर यहां पे लिखोगे नोटबुक वाला। इस बंदे का नाम क्या है? मिस्टर अनिरुद्ध। हाँ भाई अनिरुद्ध, ये रमन बोलता है आपकी बुक तो कलरफुल होती थी ना, कलरफुल होती है, वो मिलेगी बुक, हाँ आपको कॉन्सेप्ट की बुक मिलेगी, लास्ट में मिलेगी, ठीक है, जब आप जाओगे बैच कंप्लीट हो जाएगा तब ले जाना, बोलोगे बाद में क्या मतलब, ऐसे ही मिलेगी। कुछ टॉपिक उससे पढ़ेंगे, बाकी सब टॉपिक अपन लिख के करेंगे, ठीक है, तो जब वो जरूरत पड़ेगी मिल जाएगी। चलो नाम क्या है? मिस्टर अनिरुद्ध, प्रीवियस ईयर लिखो बाबू, लिखो फटाफट। हाँ तुम यार मेरी मजाक उड़ाते हो पता है, पाप लगेगा। Computation of income from house property, सबसे पहले चलो
ये जो ये दिया है, जो इसने कि मतलब म्यूनसिपल टैक्स पर है, तो ये, ये क्या इंक्लूड करेगा?
एक बार देखते हैं ना क्या लिखा हुआ है। चलो म्युनिसिपल वैल्यू जो है वो कितना दे रखा है? हाँ, 1,30,000। तो 1,30,000 म्युनिसिपल वैल्यू है, फेयर रेंट 1,10,000। तो आपको दोनों में से हायर लेना है, तो 1,10,000 एंड 1,30,000 हायर लेना है आपको। तो दोनों में से हायर आपका आ गया 1,30,000। स्टैंडर्ड रेंट कितना है? 1 लाख, तो 1,20,000, तो लोअर कितना आ गया? एक्चुअल रेंट कितना है? तो एक्चुअल रेंट के लिए अपन लिख लेते हैं नोट, नोट नंबर 1। तो अपन गए नोट नंबर 1 में और actual rent is rent received plus receivable minus unrealised rent. तो आपको एक बात बताओ, यहां पे रेंट रिसीव्ड और रिसीवेबल पूरे 12 महीने का होगा, तो 11,000 पर मंथ है, तो 11,000 मल्टीप्लाई बाय 12 कितना आता है? 30। और अनरियलाइज्ड रेंट 11,000 है, हाँ, तो 11,000 अनरियलाइज्ड रेंट एक महीने का नहीं मिला, तो कितना मिला? 1,20,000, तो 1,21,000। अब आपका एक्चुअल रेंट आया 1,21,000, तो हायर ले लो 1,21,000। म्युनिसिपल टैक्स परसेंटेज फॉर्म में दे रखा है, कितना परसेंट? तो 10% आप म्युनिसिपल वैल्यू का लोगे, तो म्युनिसिपल वैल्यू का आप 10% ले लीजिए। तो आपने 10% लिया 13,000, तो आपका ये 13,000 लेस कर दिया तो कितना है? वन लाख, 1,08,000। स्टैंडर्ड डिडक्शन 30% कितना हुआ? 35,700।
क्या बोल रहे हो यार, 32,000। और एक बात बताओ, आपका इंटरेस्ट ऑन लोन कितना है? 40,000। एक बात बताओ, अगर यहां ऐसा दे रखा होता कि ये इंटरेस्ट रिपेयर के लिए है तो मैक्सिमम कितना अलाउ होता? मैंने बोला है एलओपी डीएलओपी में कोई भी लिमिट नहीं होती, और आपके दिमाग में हमेशा 2,30,000 आता रहेगा। लास्ट क्वेश्चन कराऊंगा ना तब पूछूंगा ना तो भी कोई बोलेगा 30,000 करके, ठीक है, या 2 लाख। एलओपी डीएलओपी में कोई लिमिट नहीं होती, तो जितना इंटरेस्ट है वो पूरा अलाउ हो जाता। कितना आया लास्ट? 35,000। तो ये आपका आ गया 35,600 इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। अब एक बात बताओ, हेलो हेलो, हाँ भाई, अब एक बात बताओ, इस क्वेश्चन को देख के आपको ये नहीं लग रहा, एक बात बताओ, आपने स्टैंडर्ड रेंट किसको बोला था? स्टैंडर्ड रेंट मतलब rent as per rent control act. Sir यहां तो स्टैंडर्ड रेंट 1.20 है और एक्चुअल रेंट 1.21 है, तो क्या स्टैंडर्ड रेंट से ज्यादा एक्चुअल रेंट हो सकता है या नहीं? हो सकता है। देखो उसमें यह बोला हुआ है लीगली आप इससे ज्यादा नहीं ले सकते, बट कौन ही फॉलो करता है? गवर्नमेंट तो बोला हुआ है कि कहीं कचरा भी नहीं फेंकना है, बट हम फेंकते तो है ही है भाई। ऐसा कौन सा फॉलो करता है कि रेंट कंट्रोल एक्ट में बोला इससे ज्यादा नहीं रेंट लेना है, आप उससे ज्यादा ले रहे हो, आप लीगली नहीं ले सकते हो, बट इनकम टैक्स में तो भले लीगली इलीगल उससे क्या फर्क पड़ता है, सब इनकम टैक्सेबल होती है। तो आप जब ले रहे हो तो यहां पे एक्चुअल रेंट स्टैंडर्ड रेंट से ज्यादा हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। एक और चीज बताओ मुझे, एक और चीज बताओ, मैं जो बोलने जा रहा हूं 1 मिनट के लिए आप ध्यान देना। मान लो अनरियलाइज रेंट है वो एक महीने की जगह 4 महीने का रहता, कितना रहता? तो 4 महीने का रहता तो अनरियलाइज रेंट कितना आता? 44,000। तो आपका एक्चुअल रेंट कितना आता?
88,000। तो आप बताओ आपका एक्चुअल रेंट यहां पे 88,000 आता, हाँ, बट आप जीएवी तो कितना बनाते, 1,20,000, हाँ, तो आप बोलते सर कहां बेनिफिट मिला फिर अनरियलाइज्ड रेंट का, क्योंकि हमने टैक्स तो एक बीस पे भरा और फिर 88, क्योंकि यहां पे हमने बढ़ा हुआ है एक्सपेक्टेड और actual rent which ever is higher है वो लेना है। और अगर मान लो ये 88 होता एक्चुअल रेंट तो भी हम तो यहां पे 1,20,000 पे टैक्स भरते, तो सर ये तो गलत है फिर सर, फिर फायदा कहां हुआ अनरियलाइज्ड रेंट का, हुआ ही नहीं यहां पे तो। यहां तो एक बीस एज इट इज आपने एक बीस ले लिया, विच एवर इज हायर ले रहे थे तो एक बीस आपने ले लिया। तो ये लॉ में ऐसा लिखा हुआ है कि एक्चुअल रेंट निकालते टाइम आपको अनरियलाइज्ड रेंट लेस करना है, लेकिन हमारा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का जो आईटीआर का फॉर्म है, क्या बोला मैंने, आईटीआर का फॉर्म किसको बोलते हैं, जिसमें इनकम टैक्स रिटर्न जिसमें फाइल करते हैं, उन्होंने करेक्टली दिया है, उन्होंने बोला है कि ये अनरियलाइज्ड रेंट है ना, ये यहां एक्चुअल रेंट निकालते टाइम लेस मत करो, ये लेस करो जीएवी के बाद में, और वो बड़ा लॉजिकल है। आप जीएवी के बाद में लेस करो, जैसे मान लो यहां एक्चुअल रेंट में आप पूरे 12 महीने का रेंट ले लेते, कितना होता 12 महीने का रेंट, 1,32,000, तो यहां 1,32,000 आ गया। अब जीएवी के बाद में आप अनरियलाइज्ड रेंट लेस करो, ऐसा इनकम टैक्स फॉर्म में बोला हुआ है। बट अगर एक्ट में देखोगे तो यहां ऐसा लिखा हुआ है एक्चुअल रेंट निकालते टाइम लेस करना है। अब आप बोलोगे हम एग्जाम में क्या करें, एग्जाम में आप दोनों तरीके फॉलो कर सकते हो, इंस्टीट्यूट ने भी दोनों किया है, एक का नोट देके आते हैं कि यहां पे अनरियलाइज्ड रेंट है वो एक्चुअल रेंट निकालते टाइम लेस कर दे वहीं पे, या जीएवी से, लॉजिकली तो जीएवी से करना चाहिए, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। मान लो यहां 88,000 होता तो भाई 88,000 होता तो कम से कम अनरियलाइज्ड रेंट का बेनिफिट तो दो, आप तो 1,20,000 पूरा टैक्सेबल कर रहे हो। तो इसके लिए आप नोट नंबर 2 लिखिए, लिखिए नोट नंबर 2 लिखिए, as per income tax return form, as per income tax return form, as per income tax return form, जिसको आईटीआर बोलते हैं, ब्रैकेट में लिख सकते हो ITR, as per income tax return form, unrealised rent, unrealised rent deducted from gross annual value, unrealised rent deducted from gross annual value ब्रैकेट में लिखिए GAV, ब्रैकेट में लिखिए GAV। So alternatively, so alternatively we can reduce unrealized rent. So alternatively we can reduce unrealized rent from GAV also. So we can reduce unrealized rent from GAV also. इस क्वेश्चन में है ना, सिर्फ ऐसा दे रखा था इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल, ऐसा नहीं दे रखा था लोन हाउस के लिए लिया है, तो ये अजम्पशन रहेगी कि लोन जो लिया है वो हाउस के लिए लिया है। अगर कोई हाउस प्रॉपर्टी का क्वेश्चन है और उसमें इंटरेस्ट की बात की हुई है तो ये माना जाएगा कि लोन है वो हाउस प्रॉपर्टी के लिए लिया है। चलो आज के लिए इतना बहुत है, कल कंटिन्यू करेंगे। Thanks a lot people, that's enough for today from my side. Bye, take care. Online वालों बाय।